हेलो एवरीवन, Coursera UPSC में आप सभी का स्वागत है। यूपी ro aro की प्रैक्टिस कर रहे थे हम लोग, जिसमें ध्येय के सेट में हमने तीन सेट तो कंप्लीट कर रखे थे। आज हम देखेंगे इसके आगे के सेट, अर्थात फोर्थ सेट का सेकंड पार्ट। ये सेकंड पार्ट है, हमने फोर्थ पार्ट के सेट के सेकंड फर्स्ट पार्ट तो हमने कर रखे थे, आज सेकंड पार्ट देखेंगे। फर्स्ट सेट में हमने तीस क्वेश्चन देखे थे, आज थर्टी टू से देखेंगे। थर्टी वन क्वेश्चन पहले सेट में हमने किया था, थर्टी टू से आज हम देखेंगे। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। सल्तनतकालीन प्रमुख कर और उसके प्रकार उसके प्रकार के युग्मों के बारे में सत्य कथन का चयन कीजिए। यहाँ पे कर दिया हुआ प्रकार दिया हुआ, जजिया कर दिया हुआ गैर मुसलमान से लिया जाने वाला कर था, जकात दिया हुआ मुसलमानों से लिया जाने वाला धार्मिक कर था, और तीन दिया हुआ खुश खुम्स खुम्स युद्ध में लूट से प्राप्त धन है। तो बताइए इनमें से कौन सा सही सम्मिलित है? उम्मीद है आपने आंसर लगा लिया होगा। अगर आपने यहाँ पे डी लगाया है तो बिल्कुल सही काम किया है, यहाँ पे डी सही है। देखिए जो जजिया कर था ये किससे संबंधित है? गैर मुसलमानों से लिया जाने वाला कर था। इसको शुरू सबसे पहले किसने किया था? तो मोहम्मद कासिम ने किया था, लेकिन सिंध प्रांत में कर दिया था। और दिल्ली सल्तनत में किसने किया था? फिरोज शाह तुगलक ने। और इसने क्या किया, फिरोज शाह तुगलक ने दो काम किया था, इसमें चेंजिंग दो किया था। पहला चेंजिंग ये था कि मुस्लिम मतलब यहाँ पे ब्राह्मण पे भी दिया जाने लगा था, मतलब उनसे भी लिया जाने लगा। लेकिन जब वो मोहम्मद कासिम किया था तो ब्राह्मणों से नहीं लिया जाता था, और स्पेशली वो सिंध प्रांत में ही था, छोटे से क्षेत्र में। लेकिन जब दिल्ली सल्तनत में लगता है ये कौन करता है, फिरोज शाह तुगलक, तो ये ब्राह्मणों पे लगाया जाता है। और ये खराज जो था, खराज एक भूमि कर होता था, उससे इसको सेपरेट कर दिया फिरोज शाह तुगलक ने। तो आपको ये दो चीज़ समझ में आया। यहाँ पे इसने क्या किया, मोहम्मद बिन, यहाँ पे मोहम्मद बिन बार बार आ रहा है, दिल्ली सल्तनत काल में फिरोज शाह तुगलक ने इसको लागू किया और जजिया कर को खराज से अलग कर दिया, और ये गैर ब्राह्मणों पर भी लगाया जाने लगा। इसके पहले जो लगता था गैर ब्राह्मणों पर लगता था, ब्राह्मणों को छोड़ करके ब्राह्मणों पर नहीं लगता, लेकिन ये फिरोज शाह तुगलक आया, ब्राह्मणों पर भी लगाया था। और आपको एक चीज़ पता होगा, इसकी माँ जो थी हिंदू थी, पिता जो था मुस्लिम था। ये कंट्रोवर्सी रहता है हमेशा इसके अंदर कि हम अपने आप को मुस्लिम और बढ़िया प्रदर्शित करने के लिए ये कहीं ना कहीं ब्राह्मणों का शोषण करता था। जकात की बात कर लेते हैं। जकात क्या है बताइए? मुसलमानों से उनकी बचत पर लगाया जाने वाला एक कर था। कितना लगता था? अगर आपने बचत किया जितना, उसका 2.5 परसेंट इसमें खर्च करना है, इस पर इस पर लगता था, क्योंकि आपने जो बचत किया है उस पर लगता था। ये मुसलमानों से लिया जाने वाला धार्मिक कर था एक तरह से, और ये फ़कीरों को दिया जाने वाला था। जर्म जो कर्जदार हैं, मान लीजिए जो लोन ले चुके हैं, उनको दिया जाने वाला, मस्कीन और एक तरह से और कहें तो मुसाफिर जो थे उनको दिया जाने वाला कर था। मतलब उनको जो आपने इकट्ठा किया, अर्न किया है साल भर में बचा के, उसके कुछ प्रतिशत इनको दे, देना था। अब खुम्स देख लें, खुम्स क्या था बताइए? वार्षिक बचत का एक बटा पाँच भाग इसमें देना था। इसके साथ साथ युद्ध में लूट से प्राप्त धन भी इसी में खर्चे किए जाते थे। खैरात की बात कर लेते हैं यहाँ पे। खैरात खैरात किससे संबंधित है बताइए? ये दान एक तरह से था और पुण्य माना जाता, मतलब पाप और पुण्य वाला है, पुण्य माना जाता था। यहाँ पे व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर करता है कि आप देना चाहते हैं नहीं देना चाहते हैं। चलिए अगला देख लेते हैं हम। यहाँ पे दिया हुआ है वेद, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें।
यहाँ पे गंधर्ववेद सामवेद का उपवेद है, धनुर्वेद यजुर्वेद का उपवेद है और शिल्पवेद किसका है? अथर्ववेद का ये उपवेद है। तो बताइए इनमें से कौन सा सही सम्मिलित है? उम्मीद है सभी लोगों ने आंसर लगा लिया होगा। गंधर्ववेद की बात करें, किसका उपवेद है गंधर्ववेद? बताइए। सामवेद का है उपवेद गंधर्ववेद, बिल्कुल सही बात है, पहला कथन। दूसरा देखें, यजुर्वेद का उपवेद कौन सा? धनुर्वेद है। यजुर्वेद का उपवेद कौन सा? धनुर्वेद, ये भी बिल्कुल सही बात है। शिल्पवेद किसका उपवेद है? अथर्ववेद का है, यह भी सही है। फिर आपसे पूछ लूँ मैं अगर ऋग्वेद का उपवेद कौन सा है? ऋग्वेद का उपवेद हो जाएगा हमारा आयुर्वेद, आयुर्वेद हो जाएगा। आयुर्वेद है किसका? ऋग्वेद का उपवेद है आयुर्वेद। ये बात याद रखिएगा। हमारे यहाँ पे सही आंसर हो गया डी। अगर आपने डी लगाया था तो आपका सही आंसर है। चलिए अगला देखते हैं। यहाँ पे गवर्नर जनरल दिया हुआ है और उससे संबंधित कौन सा सही सम्मिलित है ये पूछा जा रहा है। ये दिया हुआ है लॉर्ड रीडिंग, लॉर्ड रीडिंग दिया हुआ है। यहाँ पे कह रहा है लॉर्ड रीडिंग से संबंध में दिया हुआ सामने भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना, बी दिया लॉर्ड विलिंगटन, कह रहा है यहाँ पे लाहौर षड्यंत्र केस, सी दिया हुआ है लॉर्ड चेम्सफोर्ड, कह रहा है रविन्द्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार दिया गया। डी दिया हुआ है लॉर्ड लेंसडाउन, यहाँ पे दिया गया है इसके समय में कह रहा है कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। तो बताइए इनमें से कौन सा सही सम्मिलित है जो उसके कार्यकाल के ही समय में वो घटना हुई थी। लॉर्ड रीडिंग की बात करेंगे आप जब, तो ये लॉर्ड रीडिंग का कार्यकाल कब था बताइए? 1921 में, 1921 से 26 तक ये लॉर्ड रीडिंग का कार्यकाल था, 1926 से। और इसी के समय में क्या होता है, सीपीआई इंडिया का गठन होता है, एम एन रॉय करते हैं इसका, M N Roy, M N Roy इसका गठन करते हैं, एम एन रॉय 1920 में इसका गठन होता है। और के बात करें हम चौ-, चौरी चौरा कांड का, चौरी चौरा कांड भी न्यूज में था। चौरी चौरा कांड क्यों इंपॉर्टेंट था बताइए? चौरी चौरा कांड के जगह जो कांड शब्द है वहाँ पे हटा करके जन आक्रोश शब्द जोड़ दिया गया है, इसलिए ये महत्वपूर्ण होता है। जन आक्रोश, जन आक्रोश, जन आक्रोश शब्द जोड़ दिया गया है यहाँ पे। जन आक्रोश शब्द किसे? घटना संबंधित। ये घटना कब किसके समय में हुई थी? लॉर्ड रीडिंग के ही समय में हुई थी चौरी चौरा कांड। मोपला विद्रोह 1921 में, इसी के समय में। काकोरी ट्रेन डकैती रीडिंग के ही समय में। स्वराज पार्टी का गठन 1923 में कौन करते हैं? मोतीलाल नेहरू और सी आर दास, इन्हीं के समय में होता है। फिर अगर मैं यहाँ पे बात करूँ लाहौर षड्यंत्र केस, लाहौर षड्यंत्र केस किसके समय में होता है बताइए? देखिए सैंडर्स की हत्या कर दी जाती है, इसके पहले वाले सेट में हमने डिस्कस किया था पूरे डेट के साथ, क्लियर क्रिस्टल क्लियर करके हमने समझा था। यहाँ पे सैंडर्स की हत्या होती है, फिर उसके बाद क्या होता है, सैंडर्स की हत्या के बाद विधानसभा में बम फेंक, बम कांड होता है। दोबारा आप इसे सुन लीजिए, लाहौर केस होता है, फिर सैंडर्स की हत्या किया था उसी का जो मामला चलता है उसको लाहौर केस के नाम से जानते हैं 1929 में। फिर अगर के लाहौर केस के बाद क्या होता है मान बताइए, जब केस चलता है तो जतिन दास क्या करते हैं, उपवास रखते हैं और इन्हीं के इसी समय उनकी मृत्यु हो जाती है जतिन दास की। कब होती है? 1929 में जतिन दास की मृत्यु हो गई।
फिर इसके बाद क्या होता है, साइमन कमीशन आता है। साइमन कमीशन कब आता है, 1928 में। डेट आपको याद रहेगा तो सीक्वेंस लगाने में आसान रहेगा। साइमन कमीशन आता है, साइमन कमीशन ऐसे लिख दीजिए, साइमन कमीशन हो गया। फिर सर्वदलीय बैठक कब होती है, जिसमें नेहरू अपनी रिपोर्ट रखते हैं, नेहरू रिपोर्ट पेश करते हैं। तो बताइए ये 1928 में वो भी होता है। कौन सा, सर्वदलीय बैठक होती है और नेहरू रिपोर्ट पेश किया जाता है। लाहौर अधिवेशन कब होता है, 1929 में होता है लाहौर अधिवेशन। पूर्ण स्वराज की यहाँ पे प्रस्ताव रखा जाता है, लाहौर अधिवेशन में ही पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव रखा जाता है। शारदा एक्ट कब आता है, शारदा एक्ट 1930 में आता है। ये भी खूब सारे एग्जाम में पूछ लिया था सीक्वेंस अरेंज करने में कि शारदा एक्ट कब आया था। डेट नहीं पूछा जाता है, ये नहीं आपसे पूछा जाएगा कितनी एज रखी गई थी बच्चों, मतलब मेल और फीमेल का, ये सब नहीं पूछा जाता है। आपसे बस इतना पूछा जाता है कब लाया गया था। ये किस लिए लाया गया था, जो बॉयज़ होते हैं उनका और जो फीमेल होती है उनका एज डिक्लेयर कर दिया गया, चौदह वर्ष से कम महिला और अठारह वर्ष से कम पुरुष शादी नहीं कर सकते। इसी में किया गया था, शारदा एक्ट में उन्नीस सौ तीस में आया था। सविनय अवज्ञा आंदोलन और दांडी मार्च यात्रा कब होता है, 1930 में, ये आपको पता है। फिर प्रथम गोल मेज सम्मेलन होता है तीस में ही, और इसको क्या कहता है, आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस इसका बहिष्कार कर देती है, इसमें सम्मिलित नहीं होता है कोई भी। फिर इसके बाद जस्ट इकतीस में क्या होता है, 1931 में कौन सी घटना होती है बताइए। 1931 में क्या होता है, गांधी इरविन समझौता होता है और फिर उसके बाद अगले गोलमेज में कांग्रेस की तरफ से गांधी जी पार्टिसिपेट करते हैं। अब यहाँ पे हमारा तीसरा घटना कौन सा था, रविन्द्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार। बताइए रविन्द्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार कब दिया गया था? ये लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के समय में दिया था रविन्द्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार। ये नो लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय का किस समय काम करता था, आया था मतलब, तो आप देखेंगे तो 1910 से 1916 के बीच में लॉर्ड हार्डिंग, लॉर्ड हार्डिंग सेकंड था। तो हमने देख लिया लॉर्ड हार्डिंग कब से आया था, 1900, लॉर्ड हार्डिंग आता है 1910 से 16 तक इसका काम रहता है, 16 तक कार्य करता है। और इसी के समय में क्या होता है, रविन्द्रनाथ टैगोर को नोबेल प्राइज़ दिया जाता है, विभाजन रद्द किया जाता है और राजधानी को कोलकाता से उठा करके दिल्ली शिफ्ट की जाती है। किसके, लॉर्ड हार्डिंग के ही समय में 1911 में शिफ्ट किया जाता है। ये डेट आप याद रखिए, ये डेट पूछा जा सकता है आपसे। अब तीसरा दरबार लगता है, थर्ड दरबार भी इसी के समय में लगता है, लॉर्ड हार्डिंग के समय में। और जो पब्लिक सर्विस कमीशन है उसमें 25% भारतीयों को रिजर्वेशन भी लॉर्ड हार्डिंग के ही समय में दिया जाता है। ये फैक्ट है, याद रखिएगा। Third world sorry first world war भी इसी के समय में होता है। और अखिल भारतीय हिंदू महासभा का गठन कौन करते हैं, 1915 में। 1915 में आप देखेंगे तो अखिल भारतीय हिंदू महासभा का गठन मदन मोहन मालवीय करते हैं। और सर सोलह में ही बी एच यू का गठन होता है। B H U, B H U का गठन कौन करते हैं बताइए, 1916 में मदन मोहन मालवीय ही करते हैं। चलिए इतनी सी बात थी, आप याद रखिएगा। एक घटना और यहाँ पे था, इलाहाबाद विश्वविद्यालय। बताइए इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुआ था?
आपको थोड़ा भी आइडिया हो तो बताइए। इलाहाबाद विश्वविद्यालय का स्थापना लॉर्ड डफरिन के समय में हुआ था। काफ़ी पुराना है ये लॉर्ड डफरिन। अट्ठारह सौ चौरासी में लॉर्ड डफरिन, चौरासी से चौरानवे तक काम किया था लॉर्ड डफरिन, और इसी के समय में थर्ड एंग्लो वार हुआ था और बर्मा का मर्जर कर दिया था। बर्मा जो था आज के समय म्यांमार, उसका भारत में मर्जर कर दिया था लॉर्ड डफरिन के समय में ही। क्या होता है? थर्ड एंग्लो इंडियन वार होता है, Anglo Burma war, third Anglo Burma war युद्ध होता है और उसमें बर्मा को मर्जर कर दिया जाता है, मिला लिया जाता है। फिर बंगाल और पंजाब के पंजाब के लिए टेंडेंसी एक्ट लाया जाता है, टेनेंसी एक्ट लाया जाता है, टेंडेंसी एक्ट मैंने बोल दिया, टेनेंसी एक्ट आता है, N A N C Y, tenancy act आता है। कब आता है टेनेंसी एक्ट पास किया जाता है? पंजाब के लिए अलग, बंगाल के लिए अलग, दोनों के लिए टेनेंसी एक्ट आता है। ये चीज़ें इसके लिए थी। लेकिन अब यहाँ से आपसे पूछा जाए, इसी के समय की घटना इलाहाबाद वाला भी था। चलिए अगला देखते हैं। निम्नलिखित में से एक देखिए क्वेश्चन छूट गया यहाँ पे, लगभग दस क्वेश्चन मिसिंग है, पाँच क्वेश्चन मिसिंग है। चलिए हम आगे देखते हैं। यहाँ पे चालीस नंबर क्वेश्चन से, चालीस नंबर क्वेश्चन दिया हुआ, महात्मा गांधी की अध्यक्षता में निम्नलिखित में से किस आंदोलन में गुजरात महासभा के प्रमुख, गुजरात महासभा द्वारा प्रमुख भूमिका निभाई गई थी? ए दिया खेड़ा कृषक आंदोलन द्वारा, बी दिया बारदोली सत्याग्रह, सी दिया सविनय अवज्ञा आंदोलन और डी दिया नील सत्याग्रह। तो बताइए इनमें से कौन सा सही सम्मिलित है? उम्मीद है सभी लोगों ने यहाँ आंसर लगा लिया होगा। यहाँ पे खेड़ा कृषक आंदोलन जो था, इसी में गुजरात महासभा द्वारा महत्वपूर्ण भूमिका निभाई गई थी। और ये खेड़ा सत्याग्रह आंदोलन जो था, खेड़ा कृषक आंदोलन कब होता है बताइए? 1918 में होता है खेड़ा कृषक आंदोलन। चलिए अगला देखते हैं हम। अगला दिया हुआ, मराठा के साथ होने वाले निम्नलिखित में से किस एक संधि को वारेन हेस्टिंग ने कागज का एक टुकड़ा मात्र कहा था? ऐसे कथन बेस्ड क्वेश्चन आपसे खूब पूछे जाते हैं। और खास करके कर्जन की जब बात होती है तो कर्जन हमेशा याद रहता है, क्यों? क्योंकि उसके डेंजरस डेंजरस कथन थे, उन कथनों को लेकर क्वेश्चन पूछे जाते थे। यहाँ पे पूछा गया कागज़ का एक टुकड़ा मात्र था, क्या चीज़ मात्र था बताइए? मराठों के साथ होने वाली संधि कौन सी संधि थी इसमें से? ग्वालियर की संधि, सुरजी अर्जन अर्जन गांव, सुरजी अर्जन गांव, पुरंदर की संधि और मंदसौर की संधि। आपको अगर सही नहीं दिख रहा हो तो यहाँ पे सुरजी अर्जन वो गांव का है, सुरजी अर्जन गांव की संधि लिखा हुआ है। तो बताइए इसमें किस संधि को इसने, किसने बोला था? वारेन हेस्टिंग ने बोला था कागज़ का एक टुकड़ा मात्र है। किस संधि को? उम्मीद है आपने आंसर लगा लिया। वो पुरंदर की संधि जो है सत्रह सौ छिहत्तर में होती है, सत्रह सौ छिहत्तर में पुरंदर की संधि, इसी को ये कहता है कागज़ का मात्र एक टुकड़ा था। देखिए इसमें तीन लोग थे, पेशवा माधवराव, नारायण राव और अंग्रेज, तीनों लोगों के बीच में हुआ था ये। तो तीन पाँच पार्टियाँ थी, तो तीनों लोगों के बीच में हुआ था ये पुरंदर की संधि, तीन लोगों के बीच में होता है। कौन कौन थे? पेशवा माधवराव, नारायण राव और अंग्रेज। तो कौन सी संधि थी? पुरंदर की संधि सत्रह सौ छिहत्तर में होती है। चलिए अगला देखते हैं। निम्नलिखित को कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित करें। यहाँ पे एक दिया हुआ है स्वदेशी आंदोलन की योजना, दो दिया हुआ बंगाल का विभाजन और तीन दिया है बंगाल विभाजन का निर्णय। आप सोचिए कैसे ये सीक्वेंस में लगाया जा सके, लगाया जा सकता है।
देखिए स्वदेशी आंदोलन कब चलाया जाएगा बताइए, बंगाल विभाजन और बंगाल विभाजन का निर्णय। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले क्या होना चाहिए, यहाँ पे बंगाल विभाजन का निर्णय लिया जाएगा, फिर स्वदेशी आंदोलन का गठन किया जाएगा, फिर उसको विभाजन कर दिया जाएगा। तो तीन एक चार, ए, तीन एक दो, तीन एक दो किसमें है, तीन एक दो बी में दिया हुआ, बी हमारा सही है। आप सोचिए खुद ही लॉजिक लगाइए, इसमें आपको कुछ भी नहीं पता है तो कैसे करेंगे। देखिए बीस जुलाई, बीस जुलाई को क्या होता है, बीस जुलाई, बीस जुलाई को होता है निर्णय की घोषणा की जाती है उन्नीस सौ पाँच में, बीस जुलाई उन्नीस सौ पाँच में, उन्नीस सौ पाँच में घोषणा या निर्णय लिया जाता है। तो निर्णय हमारा हो गया उन्नीस सौ पाँच में बीस जुलाई। और फिर सात अगस्त को, सात अगस्त को क्या होता है, सात अगस्त को कोलकाता टाउन हॉल में स्वदेशी आंदोलन के लिए बैठक होती है। स्वदेशी आंदोलन वहीं से शुरू किया जाता है, कहाँ पे, कोलकाता के टाउन हॉल में, सात अगस्त उन्नीस सौ पाँच को। फिर इसके बाद क्या होता है, सोलह अगस्त उन्नीस सौ पाँच को विभाजन कर दिया जाता है। तो हमारा आंसर सही निकल गया बी। अगर आपने बी लगाया था तो बिल्कुल सही है। डेट आपसे कभी कभी पूछ लिया था इस तरीके के क्वेश्चन में तो महत्वपूर्ण होता है डेट। चलिए अगला दिया, निम्नलिखित मूल अधिकारों में से कौन से नागरिक एवं विदेशी दोनों को प्राप्त हैं, तो बताइए। कथन एक दिया हुआ है, बाल श्रम एवं अवैध मानव व्यापार के विरुद्ध। दो कथन दिया हुआ है, अल्पसंख्यकों को अपने धर्म के प्रचार हेतु शिक्षण संस्थाओं में की स्थापना का अधिकार। जो अल्पसंख्यक हमारे वहाँ उनको अपने जो धर्म का संरक्षण करना, अपने भाषाई संरक्षण के लिए संस्था स्थापित करने का अधिकार उनको दिया गया है। बताइए ये क्या विदेशियों को प्राप्त है? प्राण एवं दैहिक दैहिक स्वतंत्रता का, का संरक्षण, तो बताइए इनमें से कौन सा ऐसा है जो भारतीय नागरिक और विदेशी दोनों को प्राप्त है? उम्मीद है आप लोगों ने आंसर लगा लिया होगा। ये चीज़ अब देखेंगे तो किसमें दिया गया बताइए, तीस में लिखा गया है। आर्टिकल जब तीस पढ़ेंगे तो अल्पसंख्यकों को क्या करना चाहिए, धर्म के प्रसार हेतु शिक्षण संस्थाओं की स्थापना और उस पर प्रशासन करने का अधिकार होगा। ये आर्टिकल तीस में दिया गया जो कि केवल भारतीयों के लिए है, विदेशियों के लिए नहीं है। यहाँ पे बालात्सरम, अवैध मानव व्यापार के विरुद्ध प्रतिषेध, ये बिल्कुल सही बात है, ये दिया गया है। किसके लिए है? ये भारतीयों के साथ साथ विदेशियों के लिए है। प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण, ये भी दोनों के लिए है। हमारा सही आंसर यहाँ पे ये हो गया। अब हम देख लेते हैं कि केवल भारतीयों को मिलने वाले कौन कौन से आर्टिकल हैं जिसमें केवल भारतीयों के लिए। आप देखेंगे आर्टिकल पंद्रह, आर्टिकल पंद्रह में क्या लिखा गया है, धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाए। किसके किसके माध्यम से? धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान। तो ये इन पांच तरीकों से किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा। पंद्रह में कहा गया। फिर सोलह में, सोलह किससे संबंधित है? नियोजन, जो पब्लिक नियोजन है, सार्वजनिक नियोजन से संबंधित मामले हैं, उनमें लोगों के साथ क्या किया समानता है, समता नहीं, समानता है, समानता का व्यवहार किया जाएगा। मान लीजिए एक व्यक्ति थोड़ा सा छोटा है, एक व्यक्ति बड़ा है, इसके नीचे चेयर लगा के इसको बराबरी किया जाएगा, उसी को समानता है। तो समानता यहाँ पे प्रोविजन किया जाएगा, मतलब आरक्षण से संबंधित प्रोविजन किसमें? आर्टिकल सोलह में केवल भारतीयों के लिए है। फिर उन्नीस की बात कर लें, उन्नीस वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, ये भी केवल भारतीयों को प्राप्त है। फिर अगर तीस की बात कर लें, तीस की बात हमने अभी किया ही है, तीस किसके लिए? अल्पसंख्यक वर्ग, वर्ग के हितों की रक्षा के लिए है। उनतीस भी उन्हीं के लिए है, अल्पसंख्यक हितों की रक्षा के लिए। अर्थात जब तीस की बात करेंगे तो उसमें संस्था स्थापित करने की बात हो जाती है, और जब उनतीस की बात करेंगे तो उनके हितों के संरक्षण की बात हो जाती है। तो कितने हो गए?
पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस, तो पाँच हैं जिनको संरक्षण दिया गया। अगर आपको नहीं याद आता है तो आर्टिकल पंद्रह में जो पांच कथन दिए हुए हैं उस तरीके से पांचों इनका भी नाम याद कर सकते हैं। तो ऐसे याद रखिएगा, थोड़ा सा लॉजिक लगेंगे तो समझ में आ जाएगा, क्योंकि जब पंद्रह है कह रहा है कि धर्म, मूल, जाति, वंश, लिंग, जन्म के स्थान पर किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा, तो ये भी हो गया। लोक नियोजन की बात देखेंगे तो विदेशियों के लिए कहाँ इनके लिए आरक्षण मिलता नहीं मिलता है। अब फिर इसके बाद अगर बात कर ले तो उन्नीस अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता तो विदेशियों को नहीं मिलती है, यहाँ पे आके कुछ भी नहीं बोल सकते जितना कि भारतीय बोल सकते हैं, ये भी प्रोविजन है। उनतीस की बात कर लेंगे तो उनतीस अल्पसंख्यकों से संबंधित है, तीस वो भी उन्हीं से संबंधित है, तो हमारा निकल गया। अब फिर मैं अगर आपसे ये कहूँ कि विदेशियों को कौन कौन से प्राप्त हैं, तो बताइए इन पांचों को छोड़ करके जो है वो भारतीय और विदेशी दोनों को प्राप्त हैं। जैसे कि चौदह हो गया, चौदह के बाद बीस हो गया, फिर इक्कीस हो गया, इक्कीस के बाद कौन सा हो गया, इक्कीस ए हो गया, इक्कीस ए एजुकेशन वाला से छः से चौदह वर्ष की शिक्षा वाला है तो वो हो गया, फिर बाईस, फिर तेईस, और फिर उसके बाद चौबीस, फिर पच्चीस, छब्बीस, और फिर उसके बाद सत्ताईस, फिर अट्ठाईस। ये सब किससे संबंधित है, भारतीयों के साथ साथ विदेशियों को भी प्राप्त है। चलिए अगला हम देखते हैं। अगला दिया हुआ निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं, आपको इसमें से बताना है कौन से सत्य हैं। कथन एक दिया हुआ अंतर्राज्यीय परिषद एक संवैधानिक संस्था है। कथन दो दिया हुआ है क्षेत्रीय परिषदें विधायी संस्थाएं होती हैं। बताइए बताइए इनमें से कौन सा सही है, विधायक संस्थाएं होती हैं। उम्मीद है सभी लोगों ने आंसर लगा लिया है। अगर मैं इसमें बात करूँ आपसे तो ये कौन सी होती है, फोर्टी फोर क्वेश्चन बताइए। उम्मीद है सभी लोगों ने आंसर यहाँ पे लगा रखा है। इसका आंसर है, अगर आपने सी लगाया है तो सी सही है। अब दो सौ तिरसठ देखेंगे तो दो सौ तिरसठ आर्टिकल में किसका प्रोविजन किया गया, अंतर्राज्यीय परिषद का प्रोविजन किया गया है। और फिर इसके बाद क्या किया गया था, क्षेत्रीय परिषद का गठन किया गया था, क्या चाहिए किसी कार्यपालिका के एक आदेश के माध्यम से। ये विधायकी विधायकी शक्ति के अंतर्गत है। विधायिका जो है उसने एक अधिनियम के माध्यम से इसका गठन किया था क्षेत्रीय परिषदों का। तो हमारा सही आंसर सी हो गया, क्योंकि यहाँ पे विधिक दिया गया है, विधिक संस्थाएं, तो बिल्कुल सही बात है, क्षेत्रीय परिषद विधिक है, जबकि अंतर्राज्यीय परिषद का दो सौ तिरसठ आर्टिकल में दिया गया है, इसलिए ये संवैधानिक संस्थाएं हैं। दोनों आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला दिया हुआ है, अगला कथन कथन कह रहा है कि परामर्श संबंधित क्षेत्राधिकार निहित है, किसमें है, केवल सर्वोच्च न्यायालय, बी दिया केवल उच्च न्यायालय, सी दिया हुआ है यहाँ पे सर्वोच्च एवं उच्च न्यायालय दोनों, और डी दिया इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसमें से परामर्शदात्री जो संस्था यहाँ पे क्षेत्राधिकार है किसका है, ये केवल सर्वोच्च न्यायालय का है, उच्च न्यायालय का नहीं है। आर्टिकल किसमें है, वन फोर थ्री। इसको आप लॉजिक लगा के किसी भी तरीके से याद करिए, याद करके रखिए। सबको लोगों को ज़्यादातर याद रहता है कि राष्ट्रपति जब सर्वोच्च न्यायालय से क्या मांगते हैं, सुझाव मांगते हैं, किससे संबंधित, संवैधानिक संबंधित सलाह जब मांगते हैं सर्वोच्च न्यायालय से, तो इसी के अंतर्गत परामर्श देते हैं कौन, अपने CJI, chief justice of India सुझाव देते हैं। चलिए अगला देखते हैं।
अगला कथन दिया हुआ है यहाँ पे। एक चीज़ आप यहाँ पे याद रखिएगा कि यहाँ पे जो अगर राष्ट्रपति मांगते हैं तो उनके लिए बाध्यकारी नहीं है, सीजीआई के लिए बाध्यकारी नहीं है। आप जब सीजीआई देते हैं अपना सुझाव तो राष्ट्रपति के लिए भी बाध्यकारी नहीं है। चलिए पहला दिया हुआ है केंद्र में द्वैत शासन, दो कथन दिया हुआ है, एक अखिल भारतीय संघ की स्थापना, तीन दिया हुआ है भारतीय राज्य सचिव की परिषद को समाप्त कर दिया गया। तो बताइए इनमें से कौन सा सही सम्मिलित है, किस घटना से, मतलब किस भारत शासन अधिनियम से संबंधित सही है। अगर आप देखेंगे केंद्र में द्वैत शासन तो 1919 में क्या आता है, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म में, उसमें क्या होता है, प्रांतों में द्वैत शासन लगाया जाता है। अब 1935 में क्या होता है कि प्रांतों से द्वैत शासन समाप्त करके केंद्र में लगाया जाता है। अब एक ही कथन से आंसर निकाल लिए, दूसरा तीसरा आपको पढ़ने की जरूरत है नहीं। एक अखिल भारतीय संस्था के संघ की गठन 1935 के अंतर्गत किया जाता है। भारत की राज्य सचिव की परिषद को समाप्त कर दिया गया 1935 के अंतर्गत। हमारा सही आंसर सी था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। राज्यसभा में धन विधेयक में संशोधन, राज्यसभा जो होती है वो धन विधेयक में संशोधन कर सकती है परंतु अस्वीकार नहीं कर सकती। बताइए कर सकती है या नहीं। कथन दो दिया हुआ, अनुदान मांगों पर दोनों सदनों में मतदान होता है। तो कौन सा सही है इसमें? उम्मीद है आपने आंसर लगा लिया होगा। अगर आपने यहाँ पे लगाया डी तो बिल्कुल सही बात है, दोनों कथन गलत हैं। जो राज्यसभा है वो क्या कर सकती है बताइए? वो यहाँ पे धन विधेयक में संशोधन नहीं कर सकती है, रिकमेंडेशन कर सकती है किस तरह का बदलाव कर लीजिए, लोकसभा माने या ना माने उसके ऊपर डिपेंड करता है, उसको अस्वीकार नहीं कर सकती है। किसको? धन विधेयक को, उसको एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। अगर चौदह दिन तक अपने पास रख ली, उससे ज़्यादा हुआ तो पास मान लिया जाएगा राज्यसभा से। कुछ रिकमेंडेशन के साथ सबमिट पास करना रहता है इनको, तो अगर वो उसको लोकसभा माने ना माने वो लोकसभा के ऊपर डिपेंड करता है। अनुदानों की मांग पर दोनों सदनों में मतदान होता है, बिल्कुल गलत बात है, केवल लोकसभा में होता है। अब मैं आपसे पूछूँ धन विधेयक से संबंधित किस आर्टिकल में प्रोविजन दिए गए हैं, तो आप बताइए। आप 110 के बारे में सुने होंगे, 110 में धन विधेयक से संबंधित प्रोविजन दिए गए हैं और राज्यसभा जो है वो 14 दिन से ज़्यादा अपने पास नहीं रख सकती है। फिर मैं कहूँ अनुदानों की मांग से संबंधित प्रोविजन कौन से अनुच्छेद में दिया गया है, कौन से आर्टिकल में बताइए। एक सौ तेरह, एक सौ तेरह दो की बात करेंगे तो इसमें क्या किससे संबंधित बात की गई है, अनुदानों की मांग से संबंधित बात की गई है। केवल लोकसभा में प्रेजेंट किया जाता है और लोकसभा में ही मतदान होता है अनुदानों की मांग से संबंधित। चलिए अगला देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी अर्हताएं राष्ट्रपति सॉरी उपराष्ट्रपति पद के लिए अनिवार्य हैं? कौन कौन सी इसमें योग्यताएं हैं जो राष्ट्रपति नहीं उपराष्ट्रपति के लिए अनिवार्य हैं? आप देखेंगे तो लगभग दोनों में सिमिलरिटी मिलेंगी, बहुत माइनर डिफरेंट है, कोई डिफरेंट नहीं है। देखेंगे तो वैसे सीधी सीधी बात कहूँ तो कोई डिफरेंट नहीं है, बस केवल एक ही चीज़ का डिफरेंट है, वो आर्टिकल का। वह तीस वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो, कथन दो दिया, वह राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए अर्ह हो, योग्य हो। तो बताइए इनमें से कौन सा सही है?
बताइए कौन सा इसमें से सही है। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तीस वर्ष की आयु की, तो तीस वर्ष नहीं थर्टी फाइव है, पैंतीस वर्ष है। पहला हमारा कथन गलत हो गया। दूसरा चीज़ बात करूँ मैं यहाँ पे, वह राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए योग्य हो, बिल्कुल सही बात है, दूसरा कथन यहाँ पे हमारा सही हो जाता है। और तीसरा कथन यहाँ पे दिया हुआ है, सार्वजनिक प्राधिकरण के तहत किसी लाभ के पद पर ना हो, वो किसी सार्वजनिक पद के लाभ पर पद पर ना हो, तो ये भी बिल्कुल सही बात है। दो और तीन हमारा सही है, ये आंसर करेक्ट है। अब आपसे मैं अगर पूछूं तो ये किससे प्रेरित है, किसका उपराष्ट्रपति वाइस प्रेसिडेंट का जो पोस्ट है, वाइस प्रेसिडेंट का जो पोस्ट है वो किस देश से प्रेरित है, तो आप याद रखिएगा यूएसए से प्रेरित है, वहाँ से इसको लिया गया। इस समय कौन है वो यूएसए की वाइस प्रेसिडेंट? कमला हैरिस हैं, तो ये याद रखिएगा यूएसए से प्रेरित है उपराष्ट्रपति का पद। इसमें कौन कौन सी विशेषताएं हैं? पहला थर्टी फाइव ईयर, दूसरा सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए, भारत का नागरिक होना चाहिए, फिर लाभ का पद पर ना हो, यहाँ पे लाभ के पद पर ना हो। तीसरा क्या विशेषता है? राज्यसभा की योग्यता हो इसके पास। चलिए अब राष्ट्रपति के बारे में देख लेते हैं। जब उपराष्ट्रपति के बारे में देख रहे हैं तो राष्ट्रपति के बारे में देखना जरूरी है। इसमें आर्टिकल जब फोर अंठावन देखेंगे तो इसमें योग्यता से संबंधित प्रोविजन किया गया है। किसके संबंध में? राष्ट्रपति के संबंध में आर्टिकल फिफ्टी एट अंठावन में कहा गया है कि भारत का नागरिक होना चाहिए, जो कि उपराष्ट्रपति में भी था। पैंतीस वर्ष की आयु पूरा कर लेना चाहिए, वो भी दिया हुआ था। और फिर लेकिन इसमें राष्ट्रपति के लिए कितना दिया? लोकसभा की योग्यता, लोकसभा की योग्यता इसमें दिया गया। और वो लाभ के पद पर ना हो, ना तो राज्य में ना ही केंद्र में, लाभ के पद पर ना हो। ये प्रोविजन थे राष्ट्रपति और उप राष्ट्रपति से संबंधित। चलिए अगला देखते हैं, पंचायती राज के संबंध में कौन से कथन सही हैं। आपको पंचायती राज के बारे में पूछा गया। हमने पंचायती राज के सारे आर्टिकल पिछले सेट में हमने काफ़ी बढ़िया से उसको डिस्कस कर लिया था। वहाँ पे हमने बताया था कि अनुच्छेद दो सौ तिरालीस डी में सीटों के आरक्षण की व्यवस्था की गई है। बताइए क्या हमने बताया था आपको दो सौ तिरालीस डी में? कथन दो दिया है, पंचायतों की शक्ति एवं कार्य विधानमंडल द्वारा निर्धारित किया गया है, किया जाता है। तीन दिया हुआ है, ग्यारहवीं अनुसूची के तहत उनतीस विषयों पर कार्य होता है। उनतीस विषयों पर कार्य होता है। जो उनतीस विषय हैं ये पंचायती राज को हस्तांतरित कर दिए गए, इस पे इसीलिए इसके तहत कार्य करता है ये। बताइए, उम्मीद है अपने आंसर लगा लिया होगा। जिन लोगों ने इसमें लगाया है अपना डी, तो बिल्कुल सही बात है, तीनों कथन सही हैं। आप देखेंगे दो सौ तिरालीस डी में तो आरक्षण से संबंधित व्यवस्था की गई है, पंचायतों की शक्ति एवं कार्य विधानमंडल द्वारा निर्धारित किए जाते हैं, ये कहा गया है पंचायती राज अधिनियम। जब देखेंगे तो कितना तिहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन, तो इसी में प्रोविजन किया गया था नाइन भाग नौ में और भाग नौ ए, भाग नौ ए की बात करेंगे किससे संबंधित? नगर पालिका से संबंधित है ये पंचायती राज से, और नाइन बी किससे संबंधित है? सहकारी संघवाद से संबंधित है। तो नाइन ए बी में देखेंगे तो लिखा गया है वहीं पे जो शक्तियाँ राज्य सरकार उनको हस्तांतरित करेंगे उसी पे वो कानून बना सकते हैं। ग्यारहवीं अनुसूची के तहत उनतीस विषयों पर कार्य कर सकता है। कौन कर सकता है? पंचायती राज। बारहवीं अनुसूची के अंतर्गत जितने सूचियाँ दी गई हैं उस पर कार्य कौन कर सकता है? नगर पालिकाएँ कर सकती हैं। ये विवरण दिए गए हैं, आप याद रखिएगा। चलिए हम अगले आप देखते हैं यहाँ पे अगला क्या चीज़ दिया हुआ है, संसद केंद्र शासित प्रदेशों के लिए कानून निम्नलिखित में से कौन से विषय में कानून बना सकती है?
संसद केंद्र शासित प्रदेशों के लिए निम्नलिखित में से किन विषयों पर कानून बना सकती है? यहाँ पे यूटी के बारे में बात किया जा रहा है तो यूटी बताइए। ए दिया हुआ केवल संघ सूची के विषय, बी दिया हुआ केवल राज्य सूची के विषय, सी दिया समवर्ती सूची पर, डी दिया तीनों में किया जा सकता है। ये सभी लोगों को पता होगा कि जब यूटी की बात हो रही है तो संसद तीनों तरह के कानून बना सकती है, तीनों पर कानून बना सकती है। राज्य सूची की बात हो तो भी, केंद्र सूची, संघ सूची की बात हो तो भी, और समवर्ती सूची हो तो भी। चलिए अगला देखते हैं, यहाँ पे संविधान संशोधन की बात की गई है और फिर उससे संबंधित विवरण दिए हुए हैं। तो बताइए यहाँ पे दिया हुआ है 101 संविधान संशोधन। 101 संविधान संशोधन किससे संबंधित था? दिया हुआ है जीएसटी से संबंधित। कथन दो दिया हुआ है एक सौ तीनवां संविधान संशोधन आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए, और 99 दिया हुआ है राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग। तो बताइए इनमें से कौन सा सही सम्मिलित है? उम्मीद है सभी लोगों ने आंसर यहाँ लगा लिया है। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ आपसे तो 101 संविधान संशोधन किससे संबंधित है बताइए? 101 संविधान संशोधन जीएसटी से है, तो हमारा पहला सही हो गया। अगर मैं 103 की बात करूँ, ये कब आया था? एक सौ एक संविधान संशोधन, 101 संविधान संशोधन 2016 में आया था, ये बात आप याद रखिएगा। 103 संविधान संशोधन कब आया था बताइए? 103 जो संविधान संशोधन था ई डब्ल्यू एस से संबंधित है और ये 2019 में आया था, ई डब्ल्यू एस, ये भी हमारा सही है। अगर मैं 99 संविधान संशोधन की बात करूं आपसे, ये कब आया था बताइए? 2014 में आता है। N J A C, N J A C की बात प्रोविजन करता है और जिसको सुप्रीम कोर्ट इसको निरस्त कर देता है, क्योंकि ये कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट की स्वतंत्रता को बाधित कर रहा था, इसलिए उसको हटा दिया गया। दो हज़ार चौदह में आता था। हमारा सही आंसर यहाँ पर हो गया डी। अगर आपने डी लगाया है तो बिल्कुल सही बात है। अगर मैं आपसे पूछूं सौ नंबर का संविधान संशोधन किससे संबंधित था? हंड्रेड, हंड्रेड किससे संबंधित था बताइए? ये सीमा समझौता समझौता संबंधित था, 2015 में आता है सीमा समझौता, किसके किसके? भारत और बांग्लादेश के बीच हो जाता है। 102 किससे संबंधित था? 102, 102 इसलिए बता रहा हूँ कि इसका भी बैकग्राउंड हम लोग समझेंगे, अभी करंट में न्यूज़ में था 102। अब देखेंगे एन सी बी सी जो बैकवर्ड क्लास है उसकी पहचान करने के लिए S C S E B C socially economic backward class की पहचान करने के लिए जो राज्यों की शक्ति थी उसको छीन लिया गया। किसके माध्यम से? 102 संविधान संशोधन के माध्यम से राज्यों की शक्ति जो थी हटा दी जाती है। लेकिन फिर क्या होता है, रिस्टोर कब कर दिए थे? 105 संविधान संशोधन में। अभी मोदी जी यही काम करते हैं, पहले संशोधन करवाते हैं और उसके बाद फिर इसको रिस्टोर करते हैं। अभी जैसे कि फार्मर बिल था उसको भी फिर से रिस्टोर करने की बात कर रहे हैं, तो इसी तरीके से ये भी था S E B C, S E B C से राज्यों से अधिकार छीन लिया जाता है 102 के माध्यम से। फिर 105 संविधान संशोधन आता है। 105 संशोधन कब आता है? 2021 में, अभी ये न्यूज में था, 2021 में आता है 105 संविधान संशोधन। इसकी वजह से फिर से रिस्टोर कर दिया गया एस ई बी सी मतलब सोशली इकोनॉमिक बैकवर्ड क्लास की पहचान राज्य सरकारें कर सकती हैं, तो रिस्टोर कर दिया गया 105 के माध्यम से। मैं आपको ये चीज़ समझ में आ गई, 102 और 105 ये दोनों एक दूसरे से संबंधित है, किससे? एन सी बी सी अर्थात एस ई बी सी से संबंधित। और फिर मैं आपसे 103 की बात करूँ तो ई डब्ल्यू एस आपने देख ही लिया। 104 संबंधित किससे है बताइए? जो इंडियो इन इंडो एंग्लो जो कम्युनिटी थी, इंडियन एंग्लो कम्युनिटी, इसके लिए आपको पता है लोकसभा में सीट रिजर्व था, उसको समाप्त कर दिया गया। तो कौन सा संविधान संशोधन था? 104। और फिर इसी के माध्यम से क्या कर दिया गया, एससी और एसटी के लिए जो आरक्षण आरक्षित सीटें 10 साल के लिए एक्सटेंड कर दिया गया। अब 2031 तक ये रहेगा, 31 में फिर बढ़ाना पड़ेगा। इतनी सी बात थी, उम्मीद आपको समझ में आ गया हो। चलिए अगला देखते हैं हम। अगला कथन दिया हुआ, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत लोकसभा अध्यक्ष संसद के दोनों सदनों के संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करते हैं। यहाँ पे ध्यान रखिएगा, थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा। संयुक्त बैठक की अध्यक्षता अध्यक्षता करता है, अध्यक्षता की बात किया गया है, न कि संयुक्त बैठक का प्रोविजन। अगर संयुक्त बैठक का प्रोविजन था तो 108 हो जाता, लेकिन यहाँ पे संयुक्त बैठक की अध्यक्षता की बात की जा रही है तो अट्ठारह चार है। अट्ठारह चार में क्या प्रोविजन किया गया बताइए। अट्ठारह चार में ये किया गया है कि जो लोकसभा अध्यक्ष होगा वो संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करेगा। 108 में संयुक्त बैठक से संबंधित प्रोविजन किए गए हैं। ये फैक्ट है, याद रखिए। एस आर बोम्मई बनाम भारत संघवाद का निर्णय मुख्यतः निम्न भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से संबंधित है? एस आर बोम्मई किसके बारे में बताया बताइए। उनतीस, अनुच्छेद उनतीस, अनुच्छेद बत्तीस, अनुच्छेद तीन सौ तिरपन और तीन सौ छप्पन। तो बताइए किससे संबंधित है S R Bommai case? S R Bommai case देखेंगे तो उन्नीस सौ चौरानवे में आता है एस आर बोम्मई केस। इसमें ये कहा जाता है कि जो प्रेसिडेंट रूल अर्थात राष्ट्रपति शासन तीन सौ छप्पन के माध्यम से क्या किया जाएगा, अंडर जुडिशियल रिव्यू के अंदर रहेगा। अभी जब राष्ट्रपति जो निर्णय लेते हैं किसी राज्य में, तो सर जो संवैधानिक मशीनरी की विफलता के आधार पर लगाया जाता है राष्ट्रपति शासन किसी राज्यों में, तो वो क्या किया जाएगा, उसको रिव्यू कर सकती है सुप्रीम कोर्ट। अवैध रूप से लगा दिया जाता था बहुत सारे राज्यों में। अगर केंद्र में मान लीजिए कि बीजेपी गवर्नमेंट है और किसी राज्य में बीजेपी नहीं है, नॉन बीजेपी गवर्नमेंट है, तो वहाँ पे राष्ट्रपति शासन लगा दिया जाता था। ये दिखा करके कि संवैधानिक मशीनरी तंत्र विफल रही है इस राज्य में, तो इसके माध्यम से राष्ट्रपति शासन लगा दिया। अब बताइए राष्ट्रपति शासन लग जाएगा तो वो राज्य सरकार से इस काम कर पाएंगे? नहीं कर पाती थी। इसी केस के माध्यम से, एस आर बोम्मई केस के माध्यम से कहीं ना कहीं उस पर लगाम लग गया। तीन सौ छप्पन का जो बहुत ज़्यादा यूज होता था उस पर लगाम लग गया। सरकारिया आयोग का आप जो पढ़ेंगे, सरकारिया आयोग ने भी यही रिकमेंड किया था कि कभी भी तीन सौ छप्पन को उपयोग किया जाए तो लॉजिक और तर्क के आधार पर किया जाए, ऐसे रेशनल तरीके से ना किया जाए, राज्य सरकारें भावुक होकर के ना निर्णय ले लें। इससे क्या होता है कि कहीं ना कहीं संघवाद प्रभावित होता है। आप लोग संघवाद में ये चीज़ आप पढ़े होंगे कि एकात्मक व्यवस्था और संघात्मक व्यवस्था में डिफरेंट, ये भी पूछा जाता है आपसे, याद रहेगा तो बढ़िया है। चलिए आगे हम देखते हैं। एक संसदीय एक संसद सदस्य की सीट को रिक्त घोषित किया जा सकता है यदि वह लगातार की अवधि में अनुपस्थित रहे। कितने अवधि तक अगर कोई संसद सदस्य अवस्थित उपस्थित न रहे तो उसको क्या मान लिया, अनु मतलब उसकी सीट खाली घोषित कर दी जाएगी, उसको निष्कासित कर दिया जाएगा, मान लिया जाएगा वो सीट छोड़ चुका है अपना। तो बताइए, उम्मीद है आंसर लगा लिया होगा आपने। मैं अगर बता दूं आपसे तो एक सौ जब देखेंगे एक भाग चार में ये किससे संबंधित प्रोविजन दिए गए, इसमें संसद के सदस्य अर्थात सांसद के संबंध में प्रोविजन दिए गए। एक सौ नब्बे चार की बात करूँ तो किसके बारे में दिए गए, ये विधानमंडल के संदर्भ अर्थात विधायकों के संबंध में प्रोविजन दिए गए हैं। ये दोनों लोग अगर दो मंथ दो मंथ या साठ दिन साठ दिन सदस्य सम्मिलित नहीं होते विधानसभा में या संसद में, इनकी सदस्यता नष्ट हो जाएगी।
उम्मीद आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अगले आगे देखते हैं हम। अगला, संसद विधि द्वारा दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक उच्च न्यायालय की स्थापना कर सकती है। इसका वर्णन किस अनुच्छेद में दिया गया है आपको ये बताना है। तो बताइए किसमें दिया गया है। आप अगर देखेंगे तो 231 में दिया गया है। इससे संबंधित विवरण की राज्य सरकारों संसद जो है वो दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक उच्चतम न्यायालय की स्थापना कर सकती है। किसमें दिया गया? 231 में, 231 में दिया गया है ये प्रोविजन। फिर मैं अगर 224 की बात करूँ, 224 किसमें दिया गया बताइए। जो एडिशनल जज होते हैं और एक्टिंग जज होते हैं उनके नियुक्ति संबंधित, एडिशनल, एडिशनल जज और एक्टिंग जज, एक्टिंग जज से संबंधित किया गया है। एक्टिंग जज से संबंधित प्रोविजन किसमें लिया गया? 224 में। और इनके किन बेस पे किया जाता है? अगर मान लीजिए कि आकस्मिक रूप से अस्थायी रूप से बहुत सारे कार्य आ गए हैं संसद में, तो क्या किया जाएगा? एक्टिंग जज या फिर के और दूसरा अपॉइंट किया जाएगा एडिशनल जज, कुछ अतिरिक्त जजों को जो रिटायर हो चुके हैं उनकी नियुक्ति की जाएगी। किसके अंदर? 224 के अंतर्गत किया जाता है। ये चीज़ें आपको समझ में आ गई। अगर पेंडेंसी बहुत ज़्यादा बढ़ गई, केस बहुत ज़्यादा पेंडिंग है तो भी किया जाता है। किसकी? यहाँ पे एडिशनल जज और एक्टिंग जज, ये दोनों का गठन किया, नियुक्त किया जाता है इनके लिए। और फिर राष्ट्रपति को लग जाए ऐसा कि नियुक्त करना चाहिए तो ही किया जाता है। तीन स्थितियाँ हैं। पहला, एक अस्थायी रूप से मामले बढ़ जाए, दूसरा बहुत सारे केस पेंडिंग है तो, और तीसरा राष्ट्रपति जब चाहे तो। इनके कार्यकाल के बारे में बात कर ले हम, किसके यहाँ पे एडिशनल जज और एक्टिंग जज दोनों के बारे में। देखिए इनकी दो साल के लिए नियुक्त होती है, टू ईयर्स, और मैक्सिमम इनका एज लिमिट कितना है? बासठ साल। बासठ साल तक रह सकते हैं। दो साल कंप्लीट कर लें या बासठ साल कंप्लीट कर लें, उसके बाद रिटायर हो जाते हैं ये लोग। इतनी सी बात थी। और फिर यहाँ पे हम अगर दो सौ चौबीस क्यों छोड़ें, दो सौ चौबीस के बारे में भी देख लेते हैं। इसके बारे में क्या किया गया है? सुप्रीम कोर्ट की स्थापना और गठन से संबंधित प्रोविजन किया गया दो सौ, सॉरी, एक सौ चौबीस में। एक सौ चौबीस में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना और गठन संबंधित प्रोविजन किया गया। दो सौ छब्बीस में किससे संबंधित प्रोविजन किया गया बताइए। दो सौ छब्बीस में रीट से संबंधित प्रोविजन किया गया कि हाई कोर्ट जो है वो कित, कितने प्रकार के रीट जारी कर सकती है हाई कोर्ट दो सौ छब्बीस के माध्यम से। अब मैं फिर से आपसे बात करूँ, आर्टिकल बत्तीस के अंतर्गत कौन सा रीट जारी करता है, तो अपना सुप्रीम कोर्ट जारी करता है रीट दो आर्टिकल बत्तीस के अंतर्गत। तो चलिए उम्मीद है चारों आपको आर्टिकल समझ में आ गए होंगे। चलिए अगला देखते हैं हम। यहाँ पे राज्य दिया है और गठन दिया हुआ है। किस राज्य का गठन कब हुआ था आपको बताना है, कौन सा इसमें सम्मिलित नहीं है ये बताना है। हरियाणा उन्नीस सौ छाछठ, मेघालय उन्नीस सौ बहत्तर, सिक्किम उन्नीस सौ पचहत्तर, अरुणाचल प्रदेश उन्नीस सौ अस्सी। तो बताइए इनमें से किसका गठन कब हुआ था। उम्मीद है आपने आंसर लगा लिया होगा। अगर मैं यहाँ पे आपसे बात करूँ कि गठन की यहाँ पे, तो बताइए कब गठन हुआ था। आप यहाँ पे देखेंगे हरियाणा की बात करेंगे, हरियाणा का उन्नीस सौ छाछठ में गठन हुआ था, ये बिल्कुल सही बात है। फिर यहाँ पे देखें मेघालय, मेघालय का उन्नीस सौ बहत्तर में गठन होता है, ये भी एकदम सही बात है। सिक्किम का उन्नीस सौ पचहत्तर में गठन होता है, ये भी एकदम सही बात है। सिक्किम का कब होता है? पचहत्तर में नहीं होता है, बहत्तर में होता है सिक्किम का। सिक्किम गलत है यहाँ पे दिया हुआ। सिक्किम का कब होता है? बहत्तर में होता है, पचहत्तर दिया हुआ है, गलत है ये। फिर अगर मैं अरुणाचल प्रदेश की बात करूँ, सिक्किम पचहत्तर में ही होता है, यहाँ पे गलत नहीं है, सिक्किम पचहत्तर में होता है। अरुणाचल प्रदेश कब होता है बताइए? अरुणाचल प्रदेश में गलती है, ये उन्नीस सौ सत्तासी में होता है, उन्नीस सौ सत्तासी में इसका गठन होता है अरुणाचल प्रदेश का। चलिए हम यहाँ पे क्या चीज़ याद रख सकते हैं, हम चाइल्ड सेक्स रेशियो और वहाँ का नॉर्मल सेक्स रेशियो देख सकते हैं। अगर मैं आपसे पूछूँ कि हरियाणा का जो है वहाँ का चाइल्ड सेक्स रेशियो क्या है तो बताइए, वहाँ का सेक्स रेशियो पहले कितना है याद बताइए। यहाँ पे सेक्स रेशियो आठ eight seven nine sex ratio, child sex ratio कितना है एट थ्री फोर है वहाँ का ये सेक्स रेशियो। तो ये चीज़ें बस याद रखिएगा, चाइल्ड सेक्स रेशियो इतना है और ये इतना है। फिर मैं अगर ये बात कहूँ कि भारत में सबसे ज़्यादा सेक्स रेशियो कहाँ देखने के लिए मिलता है, चाइल्ड सेक्स रेशियो और नॉर्मल भी सेक्स रेशियो। वैसे तो आप देखेंगे जब तो केरल सबसे हाईएस्ट हो जाता है कहीं सेक्स रेशियो, आप पता है एक हज़ार बच्चों पे एक हज़ार महिलाओं को काउंट किया था, एक हज़ार मतलब मेल पे कितनी फीमेल है ये काउंट किया था, तो वहाँ पे केरल में कहीं से आगे हैं, मतलब महिलाएँ ज़्यादा हैं, तो वहाँ पे भी इम्बैलेंस देखने के लिए मिलता है। लेकिन परफेक्ट कंडीशन में देखें तो अरुणाचल प्रदेश सबसे टॉप पे आ जाता है। वहाँ पे अगर देखें चाइल्ड सेक्स रेशियो कितना है नौ सौ चौंसठ है, और फिर नॉर्मल सेक्स रेशियो तो यहाँ पे कंपोजिट सेक्स रेशियो तो नौ सौ अड़तीस है, तो कहीं ना कहीं ये निकल गया आगे। और लोएस्ट की बात करें तो हो जाएगा अपना हरियाणा। ये दो फैक्ट आप याद रखिएगा। चलिए, राज्यसभा का सभापति पद ग्रहण करता है, किस चीज़ का पद ग्रहण करता है बताइए? जो राज्यसभा का सभापति होता है कैसे ग्रहण करता है, किस तरह का पद? तो वो पदेन पद ग्रहण करता है। अगर कोई व्यक्ति राज्यसभा का पद ग्रहण करता है तो वो राष्ट्रपति का पद भी उसको मिल जाता है। सभापति जैसे ही होंगे तो राष्ट्रपति का भी पद ग्रहण कर लेंगे। ये आर्टिकल चौ, चौ, चौंसठ में दिया गया है कि जो उपराष्ट्रपति होते हैं जैसे ही सभापति के रूप में नियुक्त होंगे, चयनित होंगे, उनका निर्वाचन होता है ना, तो वो जैसे ही उस पद के लिए अगर उस पद पर नियुक्त होंगे तो उनको उपराष्ट्रपति का पद वैसे ही मिल जाए। जैसे कि आपके माम मम्मी के जो भाई हैं आपके पदेन मामा हो जाते हैं, वैसे ही यहाँ पे हमारे वहाँ जो लोग यहाँ पे सॉरी सभापति जो हैं वो क्या होते हैं, पदेन हो जाते हैं उपराष्ट्रपति। चलिए, कहाँ से लिया गया है ये, कहाँ से प्रेरित है, कौन से देश से बताइए? यूएसए से प्रेरित है, जो कि हमने अभी थोड़ी देर पहले देखा था। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है आपसे, निम्नलिखित में से कौन सा भारत के राष्ट्रपति के संबंध में सत्य है? कथन एक दिया हुआ, राष्ट्रपति के निर्वाचन में संसद के मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेते हैं। कथन दो दिया हुआ, राष्ट्रपति पद के लिए लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता होनी चाहिए। किसके संबंध में? राष्ट्रपति के संबंध में। तो बताइए कौन सा इसमें से सही है? उम्मीद है आपने आंसर लगा लिया होगा। इसमें सी सही है। हमने पहले ही इसके पहले देख लिया था, राष्ट्रपति के निर्वाचन में संसद के मनोनीत जो होते हैं राष्ट्रपति ही इनको अपॉइंट करते हैं, ये भाग नहीं लेते हैं। फिर देखें यहाँ पे राष्ट्रपति के पद के लिए लोकसभा का सदस्य होना, निर्वाचित होने की योग्यता होनी चाहिए कि इसमें राष्ट्रपति में था, ये भी हमने देखा था, ये भी बिल्कुल सही बात है। चलिए अगला देखते हैं हम, राज्यसभा अनुच्छेद 312 के अंतर्गत अखिल भारतीय सेवाओं का सृजन कर सकती है। किस तरीके से कर सकती है? एक तिहाई बहुमत से, साधारण बहुमत से, दो तिहाई बहुमत से, आधे सदस्यों के बहुमत से। ऑल इंडिया सर्विसेज के गठन कैसे कर सकती है? देखिए एक चीज़ आप याद रखिएगा, 315 में केवल UPSC से संबंधित प्रोविजन नहीं है। 315 में एस पी मतलब स्टेट पीसीएस से संबंधित से भी, एस स्टेट पीसीएस से संबंधित भी वहाँ पे व्यवस्था की गई है 315 में, आप याद रखिएगा। स्टेट पीएससी कहते हैं उसको, पीएससी पब्लिक सर्विस कमीशन हो गया, राज्य लोक सेवा आयोग हो गया। तो S P S P S C के बारे में भी प्रोविजन 315 में ही है, UPSC से संबंधित प्रोविजन भी इसी में है, ये कहीं पूछा जा सकता है आपसे, याद रखिएगा इसको। 312 से संबंधित क्या प्रोविजन है? जो हमारे वहाँ राज्यसभा है वो 312 के अंतर्गत टू थर्ड बहुमत से मेजोरिटी से अगर कोई सेवा गठित करनी चाहिए, ऑल इंडिया सर्विसेज गठित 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 करना चाहती है तो दो तिहाई बहुमत से पास करना पड़ेगा बिल। चलिए अगला देखते हैं, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? आपको बताना इनमें से कौन सा कथन सही है। कथन एक दिया हुआ है, साधारण विधेयक पर गतिरोध होने की स्थिति में राज्य विधानमंडल में संयुक्त बैठक का प्रावधान है। कथन दो दिया हुआ है, साधारण विधेयक पर गतिरोध होने पर विधान परिषद उसे कुल चार माह विलंब कर सकती है। तो बताइए इनमें से कौन सा सही है? सबसे पहले आप ये बताइए कि क्या संयुक्त बैठक होती है यहाँ, किस मामले में? यहाँ पे अगर हम बात करें तो संयुक्त बैठक क्या होती है विधानसभा में? नहीं होती है। संयुक्त बैठक संबंधित कोई प्रोविजन नहीं, इसलिए हमारा पहला कथन गलत हो गया। अगर दूसरे की बात करें तो साधारण विधेयक पर गतिरोध होने की स्थिति में कुल चार माह तक रख सकती है। तो सबसे पहले बार अगर किया जाएगा तो क्या रख सकते हैं उसको तीन माह, फिर अगले बार एक माह, मतलब चार माह तक रोक सकती है, उसको विलंब करवा सकती है। तो बिल्कुल दूसरा सही है, पहला गलत है हमारा। सही आंसर हमारा हो गया बी। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पे अगर मैं यहाँ अगला देखूँ क्वेश्चन, चलिए अगला देखते हैं। यहाँ पे अगला क्वेश्चन पूछा गया vitamin B six, vitamin B six दिया हुआ चर्म रोग, यहाँ पे विटामिन बी ट्वेल्व दिया है रुधिर क्षीणता मतलब एनीमिया की बात किया जा रहा है, बी ट्वेल्व। सी की बात किया जा रहा है vitamin E, sorry vitamin E दिया हुआ है। और यहाँ पे जनन शक्ति में कमी, रिडक्शन इन फर्टिलिटी, जनन शक्ति में कमी। और यहाँ पे डी विटामिन ए दिया गया, डी कथन में विटामिन ए दिया हुआ, स्कर्वी बताया गया। तो बताइए इनमें से कौन सा सही है? उम्मीद है आपने आंसर लगा लिया होगा। अगर हम यहाँ पे देखें तो हमारा सही आंसर यहाँ पे होगा बेमेल की बात किया गया, मिसमैच कौन सा है बताइए, जो सही मैच ना हो। तो इसमें आप देखेंगे तो डी जो है ये गलत दिया हुआ है। क्यों डी गलत दिया हुआ बताइए? स्कर्वी जो रोग होता है ये सी के कारण होता है, तो क्या हो गया, सी होता तो सही होता। और फिर अगर मैं यहाँ पे बोलूँ तो विटामिन ए की ए से क्या होता है, आप लोगों ने रतौंधी सुना होगा, रतौंधी, गोल्डन राइस का नाम सुने आप? गोल्डन राइस में ऐड है विटामिन ए, तो ये चीज़ आप याद रखिएगा। और फिर यहाँ पे दिया बी सिक्स की बात करें तो चर्म रोग है, स्किन डिजीज बी सिक्स के अंतर्गत विटामिन बी सिक्स की कमी के कारण चर्म रोग होता है। बी ट्वेल्व के कारण होता है एनीमिया होता है, बी ट्वेल्व के कारण एनीमिया भारत की महिलाओं में ज़्यादा देखने के लिए मिलता है। फिर विटामिन ई के कारण क्या होता है, जनन शक्ति में कमी आता है, reduction in fertility rate, F T R का नाम सुने होंगे तो उसी के अंतर्गत ये कमी आता है।
कितना होना चाहिए जो प्रति रिप्लेस कर दे, रिप्लेस रेट कितना होना चाहिए? F T R T F R कितना होना चाहिए बताइए? Two point one, two point one replace करने के लिए होना चाहिए। ये चीज़ आप याद रखिए। भारत का कितना है? अब नीचे बताइए कि भारत का टी एफ आर रेट क्या है। निम्नलिखित सूक्ष्म जीवधारियों में से कौन एक भोजन में के विषाक्त होने के कार्य लिए उत्तरदायी है? आपको इसमें बताना है कौन सा एक सूक्ष्म जो जीवधारी है वो जो भोजन होता है उसके विषाक्त होने के लिए उत्तरदायी है, बताइए। एस्परजिलस और लैक्टिबैसिलस, फिर यहाँ पे दिया क्लोस्ट्राइड, क्लोस्ट्राइडम बोटुलिनम, क्लास्ट्रीडियम, क्लास्ट्रीडियम बोटुलिनम और फिर राइजोबियम दिया हुआ। तो बताइए इनमें से कौन सा किसके लिए जिम्मेदार है? सूक्ष्म जीवधारी है जो कि भोजन के विषाक्त होने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। उम्मीद है आपने आंसर लगा लिया होगा। जिन लोगों ने यहाँ पे सी लगाया है बिल्कुल सही बात है। क्लोस्ट्री, क्लोस्ट्रीडियम और बोटुलिनियम है, क्लोस्ट्रीडियम और बोटुलिनियम है, ये रिस्पॉन्सिबल इसके लिए। लेकिन अन्य की बात कर लें, यहाँ पे जैसे दिया एस्परजिलस, एस्परजिलस किसके लिए संबंधित है बताइए? एस्परजिलस ये सिट्रिक अम्ल बनाने में उपयोग किया था एस्परजिलस, सिट्रिक अम्ल बनाने में। अब यहाँ पे देख रहे हैं आप बी किसके संबंधित है? दही बनाने में। लैक्टोबैसिलस ये किससे संबंधित है? लैक्टोबैसिलस, लैक्टोबैसिलस किससे संबंधित? दही बनाने में उपयोग किया था लैक्टोबैसिलस। राइजोबियम तो आप लोग जानते होंगे, नाइट्रोजन फिक्सेशन के काम करते हैं राइजोबियम जो होते हैं पल्स के जड़ों में पाए जाते हैं, पल्स के जो पौधे होते हैं उसके जड़ों में पाए जाते हैं राइजोबियम। ये सूक्ष्म जीव होते हैं और ये नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करते हैं। चलिए अगला देखते हैं हम। यहाँ पे दिया हुआ है कथन एक और उससे संबंधित विवरण दिए हुए हैं, जैसे कि एंडेमिक, एंडेमिक दिया हुआ है, बताइए किसी क्षेत्र विशेष या जनसंख्या, ये कोविड नाइन्टीन से संबंधित क्वेश्चन है। कोविड नाइन्टीन में पेंडेमिक एंडेमिक ज़्यादा न्यूज़ में था, इसे पूछे जाने की अब संभावना कम है, फिर भी याद रखिएगा। एंडेमिक के संबंध कह रहा है कि किसी विशेष क्षेत्र की या जनसंख्या में एक अस्थायी रूप से विद्यमान कोई रोग, एपिडेमिक कोई संक्रमण जो कोई संक्रमण रोग जो किसी निश्चित जनसंख्या में कम समय में तेजी से फैलता हो तो उसको एपिडेमिक कहते हैं। पेंडेमिक जो ग्लोबल लेवल पर विस्तारित हो गया हो, तो बताइए इनमें से कौन सा सही है? सभी सही है। एंडेमिक क्या होता है कि किसी अस्थानिक हो, एंडेमिक स्थानिक किसी क्षेत्र विशेष में ही हो और लंबे समय तक वहाँ पे विद्यमान रहे, अस्थायी रूप से रहे उसी क्षेत्र में। एपिडेमिक क्या होता है? कोई संक्रमण रोग जो निश्चित जनसंख्या में कम समय में तेजी से फैले तो वो क्या होता है? एपिडेमिक। और पेंडेमिक तो आप लोग जानते हैं कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक ही था, पूरे वैश्विक लेवल पर फैल जाए। अब अगला देखते हैं हम, अगला दिया हुआ है एमनियोसेंटिसिस, एमनियोसेंटिसिस प्रकार है, किस चीज़ का प्रकार है आपको ये बताना है। एमिनो एमनियोसेंटिसिस सिस एमनियोसेंटिसिस एक दिया हुआ है, अपराध की जांच करनी है डीएनए परीक्षण। बी दिया है गर्भवती महिलाओं में किया जाने वाले एक प्रसव पूर्व परीक्षण, और सी दिया है एड्स से बचने की रक्षा पद्धति, और डी दिया है यहाँ पे जीन अभियांत्रिकी की नवीनतम प्रौद्योगिकी। तो बताइए किससे संबंधित है ये?
उम्मीद है आपने आंसर लगा लिया होगा। देखिए प्रसव पूर्व जो होता है बच्चों में बहुत सारे तरह के विकार देखने के लिए मिलते हैं। उस विकार का पता लगाने के लिए गर्भवती महिलाओं में किया जाने वाला प्रसव पूर्व परीक्षण है। कौन सा? एमनियोसेंट्रिस सेंटेन सेंटेन एमनियोसेंटेसिस। एमनियोसेंटेसिस किससे संबंधित है? प्रसव पूर्व किया जाने वाला जांच है एमनियोसेंटेसिस। चलिए अगला देखते हैं। अगर मैं कहीं प्रोनाउंसिएशन गलत करता हूँ तो आप अपने हिसाब से मैनेज कर लीजिएगा, हो सकता है मेरा प्रोनाउंसिएशन कहीं गलत हो। चलिए अगला देखते हैं। अंतर्द्रावी, यहाँ पे endo reticulum, endo reticulum and rhizome, rhizome, ribosome जो होता है उसके बारे में पूछा जा रहा है। यहाँ पे अंतःजलिका, अंतर्द्रव्य जलिका और राइजोम, राइबोसोम, राइबोसोम की भूमिका कोशिकाओं की महत्वपूर्ण क्या होती है बताइए। ए दिया हुआ यहाँ पे, इन्हें कोशिकाओं का पावर हाउस कहा जाता है। बी दिया कोशिकाओं में प्रोटीन संश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। सी दिया ये जीव द्रव्य को घेरे रहते हैं और डी दिया इनमें से कोई नहीं। देखिए एंडोप्लाज्मिक रेक्टेंगुलम रेक्टिकुलम की बात करेंगे, एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम और राइजो राइबोसोम की बात करेंगे तो दोनों क्या करते हैं बताइए। दोनों ये कोशिकाओं में प्रोटीन संश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। हमारा सही आंसर हो गया बी। कौन कौन से? एंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम और राइबोसोम, ये दोनों महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं किसमें? ये सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन में, प्रोटीन का संश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो इसलिए हमारा सही आंसर यहाँ पे बी हो गया। अगर आपने बी लगाया था तो आपका बिल्कुल सही है। पावर हाउस किसको कहा जाता है बताइए। पूछा जाता है आपसे कि कोशिका का पावर हाउस किसको कहते हैं, power house of the cell किसको कहते हैं बताइए, आपको याद हो तो। वो कहते हैं माइक्रो माइटोकॉन्ड्रिया को। माइटोकॉन्ड्रिया क्या होता है? ये कोशिका का विद्युत घर होता है, पावर हाउस, शक्ति गृह कह लीजिए जो भी हिंदी में हो, सेल की कोशिका हो, power house of the cell कहते हैं उसको। चलिए अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक जल से हल्का होने का पर तैरता है? मतलब वो जल से हल्का तो उसकी जो डेंसिटी है वो जल से कहीं कम होती है और उसको जल पर डालने पर तैरने लगती है। तो अगर मैं जल की बात करूँ तो जल का कितना है बताइए, वन ग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर है जल का डेंसिटी। अगर मैं इसमें कहूँ कि सबसे ज़्यादा हल्का कौन है तो इसमें सोडियम हो जाता है, सोडियम सबसे हल्का है। क्यों? क्योंकि इसको जीरो पॉइंट नाइन सेवन ही है ग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर। किसका है? यहाँ पे हमारा सोडियम सही आंसर हो जाता है। लेकिन एल्युमिनियम की बात करें, अगर सबसे भारी इसमें पूछ ले तो कौन सा होगा बताइए। इनमें अगर सबसे भारी पूछ ले तो मैग्नीज होगा, मैग्नीज सबसे भारी हो जाएगा क्योंकि मैग्नीज का five point nine five gram पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है, ये सबसे भारी होगा मैग्नीज। लेकिन उसके बाद सेकंड अगर सबसे भारी इसमें बात किया जाए तो कौन होगा? एल्यूमिनियम हो जाएगा सेकंड सबसे हाई भारी यहाँ पे एल्युमिनियम। एल्युमिनियम का तो टू पॉइंट सेवेंटी ग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर। चलिए अगला देखते हैं हम। अगला दिया है ओंटोलॉजी। ओंटोलॉजी निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित है? आपसे पूछा जा रहा है कि ओंटोलॉजी, ओंटोलॉजी किससे संबंधित है? अति सूक्ष्म जीवों के अध्ययन से, अंग विज्ञान से संबंधित, पेशियों के अध्ययन से संबंधित, दंत विज्ञान से संबंधित। तो बताइए ओंटोलॉजी किससे संबंधित है?
ओंटोलॉजी डेंटल साइंस से संबंधित है। हमारा सही आंसर डी हो गया। आपने ये लगा था डी तो बिल्कुल सही बात है। जो ओंटोलॉजी है ये डेंटल साइंस से संबंधित है। अब मैं आपसे बात करूँ तो ऑर्गन साइंस से किससे संबंधित है, स्टडी ऑफ ऑर्गन किससे संबंधित है तो बताइए। ये, ये होगा हमारा ऑर्गन, ऑर्गेनोलॉजी, ऑर्गेनोलॉजी, ऑर्गेनोलॉजी हो गया, ऑर्गेनोलॉजी हो गया जी वाई। ऑर्गेनोलॉजी से संबंधित कौन से? ऑर्गन साइंस से संबंधित, स्टडी ऑफ ऑर्गन क्या है, ऑर्गेनोलॉजी उसको कहते हैं। फिर आपसे कहूँ कि मसल्स का, यहाँ पे मस स्टडी ऑफ मसल्स, मसल्स का अध्ययन करने को क्या कहते हैं, मायोलॉजी, मायोलॉजी, मायोलॉजी कहते हैं। स्टडी ऑफ मसल्स जो होता है, पेशियों का अध्ययन, स्टडी ऑफ मसल्स, उसको क्या कहते हैं, मायोलॉजी। फिर मैं पूछूं आपसे कि जो अति सूक्ष्म जीव होते हैं उनका अध्ययन क्या कहा जाता है उसको, माइक्रो बायोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी किससे संबंधित है? अति सूक्ष्म जीवों के अध्ययन से संबंधित microbiology, study of micro organism से संबंधित है। चलिए अगला यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है, दंत वल्क, दंत और teeth enamel, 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 teeth enamel, teeth enamel बस याद रखिएगा यहाँ पे, और चीज़ें आपको याद नहीं रहेगी। टीथ एनामिल किससे संबंधित है बताइए? टीथ एनामिल ये क्या, कौन से कैल्शियम यौगिक से बना होता है टीथ एनामिल? ये जो आप दांत देखेंगे, कुछ इतना बड़ा मान लीजिए आपका दांत है, मेरा दांत तो बहुत ख़राब बन गया है यहाँ पे, तो यहाँ पे ऊपर से एक पतली सी लेयर होती है लेकिन काफ़ी वो स्ट्रांग होती है, वो किस चीज़ से बनी होती है उसको कहते हैं टीथ एनामिल। वो किस चीज़ से बनी होती है? हाइड्रो, यहाँ पे आप बात करेंगे तो हाइड्रो, हाँ ये, ये हाइड्रोजिल, हाइड्रोजाइड, हाइड्रोजाइड, हाइड्रोक्सियो जेड कहेंगे, क्या पढ़ेंगे इसको, यहाँ पे हाइड्रोक्सा, हाइड्रोक्साइड दिया हुआ, हाइड्रोक्साइड होगा, कौन सा होगा बताइए? इसके लिए हाइड्रोक्साइड या फॉस्फेट। अगर मैं यहाँ पे ये कहूँ ये किस चीज़ से बना होता है, कैल्शियम के यौगिक से बना होता है, कौन से कैल्शियम के यौगिक से बना होता है, यहाँ पे ये पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा कौन सा, कैल्शियम फास्फेट। यहाँ पे कैल्शियम फास्फेट से बना होता है। लेकिन अगर इसको मुख्य रूप से पूछा जाए कि कौन से धातु किसका होता है, तो हाइड्रोक्सियो पेटाइल होता है, हाइड्रोक्सियो एस आई ओ पेटाइल, पेटाइल होता है, हाइड्रोक्सियो पेटाइल होता है, इसके बना होता है कौन सा, टीथ एनामिल। आप याद रखिएगा। यहाँ पे ये किस धातु से बना होता है कि मतलब यहाँ पे किसके, किसका यौगिक होता है ये, तो कैल्शियम यौगिक कौन सा है, तो कैल्शियम फास्फेट है, कैल्शियम यौगिक पूछा जाए तो। चलिए अगला देखते हैं, गर्भवती महिलाओं को विशेष रूप से, विशेषकर पहली तिमाही और उसके आहार में हरे पत्ते सब्जियों को पर्याप्त मात्रा में लेने की सलाह दी जाती है। जो गर्भवती महिलाएं होती हैं उनके पहले तिमाही में, पहले तीन महीने में क्या किया जाता है, हरी पत्तियों लेने के लिए पर्याप्त मात्रा में लेने की सलाह दी जाती है। क्यों दी जाती है, इसका कारण बताया गया। हरे पत्तियों में हरी पत्ती वाली सब्जियों में फोलिक अम्ल प्रचुर स्रोत होता है जो कि डीएनए संश्लेषण के लिए आवश्यक है। तो बताइए इनमें से कौन सा सही है? कथन और कारण सही है? हाँ बिल्कुल सही है यहाँ पे कथन और कारण। जो महिलाएं होती हैं उनके प्रथम तीन वीक मतलब तीन मंथ, तीन मंथ में क्या कहा जाता है उनको कि हरे पत्ती वाली सब्जियों को खाएं क्योंकि उसमें फोलिक एसिड पाया जाता है जो कि डीएनए संश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। चलिए अगला हम देखते हैं, इसका सही आंसर ये था, कथन और कारण दोनों बिल्कुल सही थे। कुएं से पानी भरते समय रस्सी टूट जाने पर व्यक्ति पीछे गिर जाता है, एक उदाहरण है किसका? ये एक्शन रिएक्शन का उदाहरण है। न्यूटन का कौन सा नियम हो? न्यूटन के गति विषयक नियम, न्यूटन के गति विषयक द्वितीय नियम, न्यूटन के गति विषयक तृतीय नियम, इनमें से कोई नहीं है। तो बताइए किससे संबंधित है? ये न्यूटन के थर्ड लॉ है। थर्ड लॉ के बारे में आप जानेंगे तो एक्शन रिएक्शन आप लोगों ने देखा होगा कि जब इंटर में पढ़ रहे होंगे तो वहाँ पे किसके बारे में एक व्यक्ति जब बंदूक चलाता है झटके को जैसे वो पीछे गिर जाता है, तो एक्शन रिएक्शन वाला है, वहाँ पे वो एग्जाम्पल दिया होगा। तो यहाँ पे हमारा सही होगा थर्ड नियम कहाँ पे? तीन, सी हमारा सही हो गया, सी यहाँ पे सही है। लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ न्यूटन के प्रथम नियम किससे संबंधित है बताइए। जो न्यूटन का न्यूटन का प्रथम नियम है वो जड़त्व का नियम है। इसमें हम लोगों ने पढ़ा होगा, आपने इंटर में पढ़ा होगा कि अगर आप बस में बैठे हुए हों, बस में बैठे हुए हो कोई व्यक्ति, बस दौड़ तेज़ी से चल रही हो तो क्या होगा, अचानक ब्रेक लगाने पर व्यक्ति आगे की तरफ चला जाता है। इससे क्या होता है बताइए? इसको संवेग का नियम कहते हैं, सॉरी जड़त्व का नियम कहते हैं। जड़त्व का नियम ये है कि अगर कोई वस्तु स्थिर है तो स्थिर रहना चाहती है, जो अगर कोई व्यक्ति गतिशील है तो गतिशील रहना चाहती है। तो ये क्या होगा, न्यूटन का प्रथम लॉ है। तो जड़त्व का नियम इससे संबंधित है। अब मैं यहाँ पे बात करूँ न्यूटन का द्वितीय नियम, द्वितीय नियम किससे संबंधित है? संवेग का नियम द्वितीय नियम को कहते हैं। इसमें कहा गया है ये यदि किसी वस्तु पर आरोपित सभी बलों का मान शून्य है तो परिणाम बल तो वेग का मान भी शून्य होगा। अगर परिणामी बल का मान शून्य है, बलों का मान शून्य है, अर्थात परिणाम बल शून्य होगा, संवेग का मान भी क्या होगा, शून्य रहेगा वहाँ पे। ये चीज़ कहा गया सेकंड में। तो आप याद रखिए ज़्यादातर एक्शन रिएक्शन वाला ही पूछता है, अर्थात थर्ड लॉ। अब यहाँ पे पूछा जा रहा है आपको फोटो, यहाँ पे पूछा गया photo phosphorylation, photo phosphorylation, photo phosphorylation राइलेशन, photo photo phosphorylation किससे संबंधित है, क्या है ये? एटीपी से, एटीपी से एडीपी में, एडीपी से एटीपी में, और एनएपी से एनडीपी से एटीपी में, एनएडीपीएच से एटीपी में। तो किसको कहते हैं हम इसको, मतलब फोटो फास्फोराइलेशन बताइए। इसको हम ये कहते हैं कि जब एडीपी से क्या होता है एटीपी में बदलता है तो हम इस घटना को कहते हैं क्या, फोटो फोटोफोराइलेशन। तो इसमें क्या होता है कि जब आप एडनो डाई फास्फेट कहेंगे, एडनो डाई फास्फेट मतलब दो फास्फेट होगा, तब ये ट्राई एडनो ट्राई फास्फेट में चेंज होता है, तो इसको कहते हैं एटीपी। जब एडीपी से एटीपी में कन्वर्ट होता है तो इसी घटना को कहते हैं हम। चलिए अगला देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा लॉर्ड क्रिस्टल का उदाहरण है? क्रिस्टल का उदाहरण कौन सा इसमें? रासायनिक अपक्षय, भौतिक अपक्षय और जैविक अपक्षय और जैव रासायनिक अपक्षय। ये सभी घटनाएं आप जानते हैं, हो सकता है आपसे कंफ्यूजन हो कि नहीं पता है आपको। क्रिस्टल वृद्धि, मान लीजिए क्रिस्टल वृद्धि मतलब इत-, इतना बड़ा पत्थर है, उसके छोटे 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 टुकड़े क्रिस्टलीकृत होकर के टूट जाएं तो उसको कहते हैं। ये कौन सी घटना है? उम्मीद है आपने आंसर लगा लिया होगा। इसको भौतिक घटना कहते हैं। भौतिक घटना में क्या होता है? रॉक जो होता है, चट्टानें, वो ब्रेक कर जाते हैं। कैसे ब्रेक कर जाते हैं बताइए? वो जब धूप तेज़ लगता है तो फैल जाती हैं, और जब उसमें पानी भर जाता है और रात में जब बर्फ़ ठंडी होती है तो क्या होता है, सिकुड़ती हैं और वो क्रैक कर जाती हैं। तो ये उसे कहता है क्रिस्टलीकरण होता है, उसका लेयर लेयर छूटने लगता है, तो क्रिस्टलीकरण वो भौतिक अपक्षय है। फिर हम यहाँ पर रासायनिक अपक्षय की बात कर लें तो रासायनिक अपक्षय में क्या होता है बताइए? यहाँ केमिकल रिएक्शन कर जाता है। केमिकल रिएक्शन किस तरह का? अम्लीय बारिश हो रहा है तो भी क्षरण होने लगेगा उसका, और अन्य तरीके से हो जाएगा, या फिर वो केमिकल रिएक्शन करके कोई नया धातु बना लेगा, कोई नया तरह का केमिकल रिएक्ट कर ले बना लेगा तो उसको क्षरण शुरू हो जाता है वहाँ का। मान लीजिए चूना पत्थर है, वो उन जगहों पे भी क्षरण होना शुरू हो जाता है। चूना पत्थर वाले रीजन में आप लोगों ने देखा होगा कि मान लीजिए कि चंबल घाटी में, उधर उस रीजन में क्या होता है, वहाँ पे भी केमिकल रिएक्शन जैसी घटनाएं नहीं, चंबल घाटी का एग्जाम्पल देना उतना सूटेबल नहीं होगा क्योंकि वहाँ का कंडीशन अलग है। आप इससे ऐसे समझ सकते हैं कि मान लीजिए कोई ऐसी ज़मीन है, वहाँ पे अम्लीय बारिश होने से किस तरह के चेंजिंग बदलाव आएंगे, उस घटना को रिप्रेजेंट करता है रासायनिक अपक्षय। अब जैविक अपक्षय की बात कर लें, यहाँ पे जैविक अपक्षय कैसे होता है? जैविक अपक्षय एनिमल, प्लांट्स और इन सब के वजह से होता है। मान लीजिए कि बड़े बड़ा पत्थर है, इसमें एक पौधा निकला, इतना बड़ा पौधा निकला और इसके जड़ें क्या होंगी, अंदर जाएंगे, और अंदर जाएंगे तो पत्थरों को तोड़ेंगी, तोड़ने को जैसे क्या होता है, जैविक अपक्षय होता है। तो या फिर वहाँ पे जीव हैं, मान लीजिए कि अब चूहे हो गए, चूहे क्या करेंगे, होल बनाएंगे, फिर उसकी वजह से वहाँ का उसके जो संगठित है असंगठित हो जाएगा, तो फिर वो टूट के अलग हो जाएंगे। तो जैविक अपक्षय इस घटना को कहते हैं। फिर यहाँ पे जैविक रासायनिक घटना की अगर बात करें तो क्या होगा, जब मान लीजिए कोई पहाड़, इतना बड़ा पत्थर है, ज़मीन है, वहाँ पे जब रासायनिक जैविक रासायनिक घटना के अंतर्गत कोई चीज़ यहाँ पे सड़ने लगे, सड़ने गलने से उसके ऊपर भी प्रभाव जो पड़ते हैं उसको जैविक और रासायनिक दोनों घटना कहते हैं। जब सड़ेगा तो वहाँ पे छोटे छोटे जीव आएंगे, एक तरह से जीव भी के हैं, जैविक हो गया। फिर जो उसके जो एसिड होंगे, कुछ अन्य चीज़ें जो उसके अंदर से निकलेंगी, उससे भी तो प्रभाव पड़ेगा। तो जब दोनों संयुक्त रूप से प्रभाव डाले तो उसको कहते हैं जैविक रासायनिक घटना। अपक्षय। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सी पूर्ण रूपेण अंतःस्रावित ग्रंथि है? इसमें से आपसे पूछा है कौन सी ऐसी अंतःस्रावित ग्रंथि है इसमें से जो केवल स्वतंत्र रूप से क्या करती है, वही अपने जो भी हार्मोन होते हैं उनको डायरेक्ट पहुंचाती है, इसके बारे में पूछा गया आपसे। तो बताइए इसमें से कौन सा अंतःस्रावी ग्रंथि है? अंतःस्रावी जो हमने बता दिया कि अपने हार्मोन को सीधे कहाँ तक पहुंचाती है, रक्त में छोड़ती है वो, उसको अंतःस्रावी ग्रंथियाँ कहते हैं। तो कौन सी इसमें से? तिल्ली, तिल्ली मतलब स्प्लीन, और यहाँ पे पीयूष ग्रंथि पिट्यूटरी ग्लैंड, और यहाँ पे लसिका दिया हुआ है, और फिर यहाँ पे अग्नाशय पेनक्रियाज दिया हुआ है। तो बताइए इनमें से कौन सा सही है? अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सा है इसमें से? यहाँ अंतःस्रावी की ग्रंथि का example pituitary gland, pituitary gland क्या है? अंतःस्रावी ग्रंथि है।
हमारा सही आंसर निकल गया बी। अगर मैं इसके और एग्जाम्पल बात करूं तो पहले हमने पिट्यूटरी ग्लैंड देख लिया, फिर उसके बाद कौन सा और देखते हैं, थायराइड ग्लैंड, थायराइड ग्रंथि जो होता है वो देख सकते हैं हम। टेस्टिस, टेस्टिसाइड, टेस्टिस कहते हैं, टेस्टिस कहते हैं, टेस्टिस करेक्ट, टेस्टिस है, टेस्टिस हो गया, ओवरी हो गया, थाई, थाइम्स हो गया, थाइम्स होता है T H Y M S, thymus हो गया, ये भी इसके अंतःस्रावी ग्रंथ के एग्जाम्पल हैं। अगर मैं बहिर् बहिर्स्रावी ग्रंथ के एग्जाम्पल की बात करूं तो बहिर्स्रावी ग्रंथ के एग्जाम्पल ये हैं कि किसी नली द्वारा अपने उत्पाद को अर्थात हार्मोन को गंतव्य तक ले जाने के लिए एक नलिका का उपयोग करता है वो, तो उसको क्या कहते हैं, बहिर्स्रावी ग्रंथि, जिसको बाहर निकालता हो। तो फिर बताइए मेमोरी ग्लैंड, मेमोरी ग्लैंड किससे संबंधित है? मेमोरी ग्लैंड, मेमोरी ग्लैंड किससे संबंधित है? ये बहिर्स्रावी ग्रंथि है। फिर अगर पूछें डाइजेस्टिव ग्लैंड स्टोमा जिसको कहते हैं, वो उसके संबंध किससे, वो ये बहिर्ग्रंथि, बहिर्ग्रंथि है। और फिर कुछ आप यहाँ पे दिया था पेनक्रियाज अग्नाशय, अग्नाशय भी बहिर्ग्रंथि है। ये चीज़ आपको समझ में आ गया। चलिए अगला देखते हैं हम। मेलानिन एक प्राकृतिक वर्णक है। मेलानिन तो आप जानते ही होंगे जो स्किन पे होता है, कलर निर्धारित करता है, प्राकृतिक वर्णक है जो मानव त्वचा, बाल और यहाँ तक कि आइरिस को रंग प्रदान करता है, किससे सुरक्षा प्रदान करता है बताइए। यहाँ पे यूवी रेज बी दिया है, इंफ्रारेड और एक्स रे और डी दिया short wave radiation, radio radiation है। तो बताइए इनमें से कौन सा सही है? मेलानिन की बात करेंगे तो यूवी रेज से रोकता है, अर्थात ए अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से संरक्षण प्रदान करता है जो मेलानिन होता है। इसीलिए आप जब देखेंगे इक्वेटर के आसपास के लोगों को तो उनका स्किन जो होता है ज़्यादा डार्क होता है। जैसे जैसे आप पोलर की तरफ जाएंगे तो उनका थोड़ा सा कम डार्क होता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे मेलानिन की उतनी ज़्यादा जरूरत नहीं, क्योंकि सीधा प्रकाश उनको मिलता ही नहीं है, ये रीजन हो जाता है। चलिए बोलोमीटर का प्रयोग किस एक के मापन में किया जाता है बताइए। बोलोमीटर का प्रयोग किसके मापन के लिए किया जाता है? ए दिया उसमें विकिरण के, बी दिया ताप परावर्तक के, सी दिया ध्वनि के और डी दिया प्रकाश चालन के। तो बताइए बोलोमीटर का उपयोग किसके लिए किया जाता है? उम्मीद है सभी लोगों ने आंसर लगा लिया होगा। अगर मैं यहाँ पे कहूँ बोलोमीटर का उपयोग किसके लिए किया जाता है? हीट के लिए किया जाता है। बोलोमीटर उसमें विकिरण के लिए किया जाता है बोलोमीटर। जैसे कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के मापन के लिए बोलोमीटर उपयोग किया जाता है, थर्मल रेडिएशन के लिए इसी का उपयोग किया जाता है, इन सब के लिए बोलोमीटर उपयोग किया जाता है। चलिए बोलोमीटर याद रखिए रेडिएशन के लिए, थर्मल रेडिएशन के लिए है बोलोमीटर। चलिए अगला देखते हैं। खाद्य श्रृंखला में उत्पादक के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? कथन एक दिया ये प्रकाश संश्लेषण द्वारा भोजन निर्माण करते हैं। कथन दो दिया हुआ है ये जैविक तथा अजैविक घटकों के मध्य बिचौलिए के रूप में कार्य करते हैं। तो बताइए इनमें से कौन सा सही सुमेलित है? क्या ये जैविक और अजैविक दोनों के बीच में बिचौलिए के रूप में काम करते हैं, इंटरमीडिएटरी के रूप में?
हाँ काम करते हैं, बिल्कुल सही है, सी हमारा सही आंसर है यहाँ पे। जो प्राइमरी प्रोड्यूसर होते हैं, जैसा कि आप जानते होंगे कि प्राइमरी प्रोड्यूसर का जैविक और अजैविक दोनों के रूप में काम करते हैं, और कहीं ना कहीं जो जैविक चीज़ें हैं, मतलब सारे से प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी जो यहाँ पर उपभोक्ता हैं उनको भोजन भी तो प्रदान करते हैं यही। चलिए अगला देखते हैं सेवेंटी सेवन, निम्नलिखित में से कौन सी एक अक्रिय गैस वायुमंडल में नहीं पाई जाती है? नियान, आर्गन, क्रिस्टान और रेडान। तो बताइए इनमें से कौन सी गैस है जो अक्रिय गैस है और वायुमंडल में नहीं पाई जाती है? उम्मीद है सभी लोगों ने आंसर लगा लिया होगा। हम यहाँ पे बात करें तो वो गैस हो जाती है हमारी रेडान, अर्थात डी। रेडान जो है ये एक अक्रिय गैस है और ये कहाँ पे पाई जाती है? जब देखिए अक्रिय गैस है और ये रेडियो एक्टिविटी डीके जब होता है, जो होता है यूरेनियम छः जो होता है, तो उसकी वजह से रिलीज होता है। और इसकी आयु कितनी दिन होती है? थ्री पॉइंट एट डे होती है रेडान की। और ये क्या और काम आता है, वो कौन सा काम है? जब भूकंप आने वाला होता है तो इसकी माप करके कि इसकी अगर मात्रा बढ़ रही है किसी क्षेत्र में तो हम मान लेते हैं कि भूकंप आने वाली है, आने के चांसेस हैं। तो ये एक तरह से कह सकते हैं इंडिकेटर के रूप में भी काम करता है। किसके इंडिकेटर के रूप में? तो भूकंप के। ये चीज़ें आप याद रखिए। और ये वायुमंडल में नहीं पाया जाता है। और किससे रिलीज होता है? तो अब ये चीज़ याद रखिए कि रेडियो एक्टिविटी जब डीके होता है, क्षय होता है उसका रेडियो एक्टिविटी का, तो इसका निर्माण होता है। और जब पत्थरों में रेडियो जो तत्व होते हैं उनके क्षरण से ये रिलीज होता है। चलिए अगला है, विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत नींद की, नींद का अध्ययन किया जाता है? यहाँ पे देखिएगा हिनोलॉजी, हाई, हाइपनोलॉजी, हाइपनोलॉजी, हिप्नोलॉजी, सॉरी हिप्नोलॉजी, हिप्नोलॉजी वही किसी को अपने बस में करना, वशीकरण कर सकते हैं। टेलीपैथोलॉजी, कॉस्मोलॉजी और स्लीपोलॉजी। तो बताइए इनमें से कौन सा संबंध है नींद अध्ययन, नींद के अध्ययन से संबंधित विज्ञान। हिप्नोलॉजी जो है, हिप्नोलॉजी के अंतर्गत क्या किया जाता है बताइए? हिप्नोलॉजी क्या करता है? साइंस है जो कि डील करता है किसी फिनोमेना ऑफ स्लीपिंग, सोने की घटना से संबंधित। आप लोगों ने फिल्मों में भी देखा होगा, हिप्नोटाइज कर लेना किसी जीव को, अपने बस में कर लेना, अपने अकॉर्डिंग उसको नचाना, तो वही हिप्नोटाइज कर लेना, मतलब उसको बस में कर लेना, स्लीपिंग की कंडीशन में डाल देना, वो अपने मतलब उसके सेंस जो हो काम नहीं करेंगे, अनकॉन्शियस हो जाएगा वो। ऐसे में उसको कहते हैं हिप्नोलॉजी, हिप्नोटाइज कर देना। तो हमारा सही आंसर हो गया। अब टेलीपैथोलॉजी क्या होता है बताइए? टेलीपैथोलॉजी बिना बोले, ठीक, बिना जाने समझ लेना फीलिंग को, मतलब प्रेमी प्रेमिका वाला मामला यहाँ पे है कि एक दूसरे की बातों को वैसे ही समझ लेना बिना बताए हुए, उसको टेलीपैथोलॉजी कहते हैं। मतलब किसी को दर्द हो रहा है, आपने को बिना उसने बताया भी नहीं, आपको समझ में आ जाए तो उसको टेलीपैथोलॉजी इस, इस तरीके से समझ सकते हैं। इसको कहते हैं संवेदनाओं को समझ लेना, आदान प्रदान हो जाना, एक्सचेंज हो जाना। जैसे कि कोई बुजुर्ग आदमी रोड क्रॉस कर रहा हो, आपने उसको देखा, आपने वो इस बिहेवियर ने आपसे हेल्प मांगा लेकिन आपने समझ लिया, उसको टेलीपैथोलॉजी कहते हैं। कॉस्मोलॉजी, कॉस्मिनो, कॉस्मोलॉजी किससे संबंध किससे है यहाँ पे? कॉस्मोनो, कॉस्मोग्राफी, कॉस्मोगोनी, कॉस्मोगोनी से संबंध किसका है बताइए?
इसको ब्रह्मांड ब्रह्मांड विद्या कहते हैं हिंदी में, कॉस्मोगोनी को ब्रह्मांड विद्या कहते हैं। और क्या कहता है? ब्रह्मांड की उत्पत्ति, उसके अंत से संबंधित मामलों को डील करता है कॉस्मोगोनी। चलिए अगला देखते हैं, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। यहाँ पर दिया है गंगूबाई हंगल, बी दिया रोशन आरा बेगम और तीन दिया भीमसेन जोशी। पूछ रहा है इनमें से किसका किराना घराना से संबंध है, तो बताइए किसका किराना घराना से संबंध है। उम्मीद है आपने आंसर लगा लिया होगा। देखिए किराना घराना को लेकर के थोड़ा सा कन्फ्यूजन लोगों को रहता है, क्योंकि कुछ लोग कहीं देखेंगे तो सहारनपुर, सहारनपुर का ब्यूरो देगा, कहीं देखेंगे तो मुजफ्फरपुर का ब्यूरो देगा, फिर कहीं देखेंगे शामली, सबसे पश्चिमी जिला यूपी का, शामली के बारे में देगा, बताएगा ये तीनों को लेकर के मुजफ्फरपुर, सहारनपुर, इन सबको लेकर के और शामली, इन सबको लेकर कन्फ्यूजन रहता है कि इन तीनों रीजन में से किसी में है किराना घराना। किराना घराना इसी तीनों को आप याद रखिए, कौन कौन सा? सिमल, सहारनपुर, मुजफ्फरपुर और शामली, इन तीनों को याद रखिएगा, इन तीनों जिलों से संबंध है इसका। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो हमारा यहाँ पे आंसर होगा सही। चलिए पहले यहाँ देख लेते हैं कौन कौन लोग हैं, फिर उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कौन है इसे। तो देखिए अगर आप इस चीज़ की बात करेंगे यहाँ पे, तो आप सबसे पहले यहाँ समझेंगे किराना घराना की शुरुआत कहाँ से हुई। तो उस किराना का अब्दुल करीम खान के नाम जरूर, नाम जरूर सुनेंगे इनका, अब्दुल करीम खान, इन्होंने इसके नींव रखा था किसका? किराना घराना का। और गंगूबाई हंगल, गंगूबाई हंगल का संबंध इससे है। और फिर रोशन आरा बेगम, इनका भी संबंध है। भीमसेन जोशी, इनका भी संबंध है। तो क्या हुआ, सिंपल सी बात है, तीनों लोग निकल गए, बी आंसर सही है। फिर अगर मैं पूछूं कितने घराने हैं टोटल, तो चार घराने हैं, टोटल चार घराने हैं। तो हमने एक तो देख लिया यहाँ पे किराना घराना, अब देख लेते हैं हम आगरा घराना। आगरा घराना आप ये बताइए किसका, आगरा, आगरा घराना, बस ये रहेगा आगरा घराना। किस, कौन सा एक घराना नहीं है? A Allahabad, B Banaras, C Kirana. Kirana तो देख ही लिया आपने, बनारस भी है, इलाहाबाद कोई घराना नहीं है, इसीलिए आप याद रखिए इलाहाबाद में कोई घराना नहीं था। आगरा घराने की बात करें तो अलख दास हैं, मूलक दास हैं, अलख दास मूलक दास, ये दोनों आगरा घराने से संबंधित है, बस ऐसे नाम याद रखें, अलख दास मूलक दास किससे हैं? आगरा की बात करेंगे, अलख दास, अलख, अलख दास और मूलक दास, मूलक दास, मूलक दास, मूलक दास, तो दोनों किससे संबंधित हैं? आगरा घराने से। और लखनऊ घराने की बात कर लें तो लखनऊ घराने में कौन कौन लगा जाए? बिंदा दीन और कोदोई, कोदू, कोदू सिंह, एग्जैक्ट कोदू नाम है, कोदू सिंह है, और सुर्ख, सुर्खीद है, सुर्खीद अली खां, शंभू जी और बिरजू महाराज, ये दो तीनों किससे संबंधित है? ये सभी लोग लखनऊ घराने से। सबसे इम्पोर्टेंट इस बार आपके लिए ये है कि बनारस घराना याद रखें, वाराणसी, एस आई वाराणसी घराना, बनारस घराना संबंध छन्नूलाल मिश्र, इनका नाम याद रखिएगा, छन्नूलाल मिश्र, राजन साजन मिश्र, ये दोनों भाई हैं, राजन साजन मिश्र, गुरु प्रसाद मिश्र, सितारा देवी, गिरजा देवी और किशन महाराज। किशन महाराज का ज़्यादा पूछा था, किशन महाराज का नाम याद रखिएगा, किशन महाराज। किशन महाराज भी किससे? बनारस घराने से संबंधित है। अब भिंडी बाजार घराना, भिंडी बाजार घराना कहाँ पे? ये मुंबई में है। और मुरादाबाद के छज्जू खां से संबंध है, इससे संबंधित है छज्जू खां। यहाँ पे एक चीज़ आपको याद रखने वाला वो चीज़ है, वो क्या है? लता मंगेशकर जो है, लता मंगेशकर, लता मंगेशकर किससे संबंधित है? यहीं पे सीखी थी, किसमें? भिंडी बाजार घराने से संबंध रखती हैं और इन्हीं से, यहीं से अपना शिक्षा ग्रहण की थी लता मंगेशकर, जो गाना गाते हैं। अली खान की गुरु, मतलब गुरु थे अली खां, तो याद रखिएगा आप लोग। चलिए अगला देखते हैं। उत्तर प्रदेश के उत्तरी और दक्षिणी जिले क्रम से हैं। सबसे उत्तरी जिला और सबसे दक्षिणी जिला कौन से हैं बताइए? उम्मीद है आंसर लगा लिया होगा। सबसे उत्तर में अगर देखेंगे आप तो सहारनपुर हो जाएगा और फिर सबसे दक्षिण में सोनभद्र। सोनभद्र चार राज्यों से सीमा साझा करता है, तो हमारा सही आंसर यहाँ पे हो गया। अब मैं आपसे पूछूं कि वेस्ट और ईस्ट वाले सबसे वेस्ट में कौन सा जिला है और सबसे ईस्ट में कौन सा है? तो वेस्ट ईस्ट जो वेस्ट में हो जाएगा शामली, अभी हमने देखा है शामली, शामली हो जाएगा, शामली सबसे वेस्ट में है। और सबसे ईस्ट में बात की जाए तो कौन सा हो जाएगा बताइए? सबसे ईस्ट में आप जब देखेंगे तो सबसे ईस्ट में मिलता है आपका बलिया, बलिया बिहार के पास सटा हुआ है तो बलिया हो जाएगा, बलिया, बलिया करेक्ट हो गया, बलिया इधर से मात्रा होता है बलिया। तो शामली सबसे वेस्ट में और सबसे ईस्ट में बलिया है, तो नाम याद रखिएगा। और सबसे नॉर्थ में कौन सा है? सहारनपुर, और सबसे साउथ में सोनभद्र। उर्दू को उत्तर प्रदेश की द्वितीय भाषा के रूप में सरकारी मान्यता कब मिली थी? जो उर्दू है उसको द्वितीय जो यहाँ पे ऑफिशियल लैंग्वेज है उसको मान्यता कब मिली थी? ये 1989 में इसको द्वितीय लैंग्वेज की मान्यता मिलती है। अगर मैं आपसे पूछूं हिंदी को मान्यता कब मिली थी? हिंदी को जब हम आज़ाद हुए उन्नीस सौ सैंतालीस में ही इसको मिल गई हिंदी को। फिर मैं ये कहूँ कि यूपी का जो स्थापना दिवस है कब मनाया जाता है बताइए? 24 जनवरी को मनाया जाता है, ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फोर जनवरी उन्नीस सौ पचास को मनाया जाता है यूपी का स्थापना दिवस। फिर राजकीय चिन्ह की बात कर लें, कब लिया गया था बताइए? अगर आपको याद आ रहा हो राजकीय चिन्ह यूपी का कब लिया गया, तो ये 1938 में यूपी का राजकीय चिन्ह लिया गया था। उसमें दो फीस हैं, मछलियाँ हैं और तीर धनुष है, तीर धनुष है, दो मछलियाँ और तीर धनुष है, तो याद रखिएगा इसके चिन्ह हैं। चलिए अगला देखते हैं हम। अगला है निम्नलिखित में से कौन सी उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजना है बताइए? यहाँ पे ए गोमती बैराज, लवकुश बैराज और गोकुल बैराज, तो कौन सा उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजना है? उपरोक्त सभी हैं। गोमती बताइए, गोमती नदी के तट पे कौन सा है यहाँ पे शहर है? लखनऊ है, एल के वो कर दीजिए, लखनऊ हो गया। गोमती नदी के गोमती बैराज कहाँ पे? लखनऊ में है। अब यहाँ पे कुछ और आपको याद है, लवकुश बैराज बता दीजिए, लवकुश बैराज कहाँ पे? कानपुर में है, कानपुर, कानपुर में लवकुश बैराज है। अब गोकुल बैराज की बात करें, गोकुल कुछ सोचिए, गोकुल से संबंध क्या आ रहा है? कृष्ण मतलब मथुरा। ये गोकुल बैराज कहाँ पे बताइए? गोकुल बैराज मथुरा में है।
मथुरा, मथुरा। चलिए यहाँ पे बहुत फेमस मंदिर प्रेम मंदिर है, याद रखिएगा। चलिए अगला देखते हैं, उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से जेके मंदिर कहाँ पे है, याद रखिए, बताइए जेके मंदिर, अभी हम लोगों ने नाम यहाँ पे देखा है, तो जेके मंदिर कहाँ पे, कानपुर में है। चलिए उत्तर प्रदेश के संदर्भ में असत्य कथन सही है। ए दिया सोलह महाजनपदों में से आठ वर्तमान में उत्तर प्रदेश में स्थित है। बी दिया हुआ यहाँ पे आपको पूछना असत्य कौन सा है ये बताना है। आलमगीरपुर हड़प्पा सभ्यता के पश्चिम विस्तार को प्रकट करता है। तीन दिया हुआ है जैन तीर्थंकर संभवनाथ एवं चंद्रप्रधार प्रभु चंद्रप्रभु श्रावस्ती से संबंधित है। श्रावस्ती में बुद्ध ने सबसे ज़्यादा उपदेश दिया था, ये बात याद रखिएगा। और डी कह रहा उपरोक्त सभी सही है। तो बताइए इनमें से कौन सा गलत है। यहाँ पे हमारा गलत आंसर है ये आलमगीरपुर, ये सबसे पश्चिमी विस्तार नहीं है, सबसे पूर्वी विस्तार है, जो कि यूपी के मेरठ जिला में है। यूपी के मेरठ में है आलमगीरपुर। सबसे पश्चिमी कौन सा है? सुतकोगडे, सुतकेगडोर, सुतके, सुतकागेडोर, सुतकागेडोर सबसे पश्चिमी विस्तार है, बलूचिस्तान प्रांत में है। अब ये कौन सी नदी पे है ये पूछा जा सकता है, दास्क। आप याद रखिएगा दास्क, दास्क नदी पे, दास्क, दास्क नदी, दास्क नदी पे कौन सा है? सुतकागेडोर, सुतकागेडोर है जो कि सबसे पश्चिमी विस्तार है। और सबसे उत्तरी विस्तार की बात कर ले तो सबसे उत्तरी जो एकदम नॉर्थ में है, तो मांडा का नाम याद रखिए, मांडा कहाँ पे? जे एंड के में है, जम्मू एंड कश्मीर में है मांडा। तो मांडा सबसे उत्तरी विस्तार है। लेकिन सबसे दक्षिणी की बात कर लूँ आपसे तो सबसे दक्षिणी विस्तार कौन सा है? दैमाबाद, दैमाबाद, दैमाबाद में सबसे दक्षिणी विस्तार है जो कि अहमदाबाद में है, अहमदाबाद, अहमदाबाद में, अहमदाबाद अर्थात नर्मदा नदी के थोड़े से दक्षिण में स्थित है। तो इसके सब जो दैमाबाद है ये कौन सी नदी के तट पे है? तो आप याद रखिए नर्मदा नदी, इसके समीप में नर्मदा नदी ही है। हमारा सही आंसर यहाँ पे हो गया बी। चलिए यहाँ पे पूछा जा रहा है आपसे, चीनी यात्री वेन सांग ने अपने यात्रा विवरण में अंतर्जी, अंतर्जी खेड़ा को क्या कहते हैं? जो वेन सांग था वो अपने यात्रा विवरण में अंतर्जी खेड़ा को किस नाम से जानता है? एनतु, एतु सलसान और पीलोसान, और इनमें से कोई नहीं। तो बताइए यहाँ पे देखें पीलोसान नाम से ये मानता था, पीलोसान सही आंसर हमारा हो जाएगा। और ये कब आया था? सोलह सौ सत्ताईस से सोलह सौ, सॉरी, छः सौ सत्ताईस से और छः सौ तिरालीस के बीच ईसा पूर्व में आया था। किसके? हर्षवर्धन के काल में। और सी यू की, सी यू की इसकी पुस्तक है, ये चीज़ आप बस याद रखिएगा। चलिए इसमें देखते हैं अगला, निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्राचीन काल में कपास के उपजाने के साक्ष्य मिले थे? तो मिले तो कई जगह से थे, लेकिन इनमें से आपको बताना है, तो इनमें सही होगा हमारा आलमगीरपुर, आलमगीरपुर में कपास के साक्ष्य मिले थे। चलिए बस आज के लिए इतना ही, ये सेट देखने के लिए धन्यवाद।